और कैंपस में इतना बड़ा इंसिडेंट हो गया और अगर एक एफआईआर नहीं हो रहा है तो ऐसी वीसी को जो है वो सड़क पर निकाल के लाना चाहिए और उससे सवाल पूछना चाहिए कि आपको इस कुर्सी में क्यों बैठाया गया है। एक नौ साल के बाद हुए बरी, हजरत की फ़ोटो जो निकल के आया है उसकी फ़ोटो नहीं है।
हम्म, हम्म,
तो चार साल तो हो गए, लेकिन कोर्ट जो है वो सुनने के लिए तैयार नहीं है। तेरह बार उमर खालिद का बेल जो है वो सुप्रीम कोर्ट से अर्जेंट हो चुका है। एक आए और उन्होंने कहा कि ये एस I O नहीं, ये तो I S I S का आदमी है।
अच्छा।
तो आप सोचिए कि एक मेंटली जो है वो जो है किस तरह से प्रेशर बनाए। यू आर मुस्लिम, तुम्हारे साथ यही होगा।
सही।
तो ये मैसेज देना होता है असल में उनको। तो जब जेल पहुंचा तो मुझे उन्होंने अफ्तार के सहरी के लिए खाना नहीं दिया, मुझे मतलब अफ्तार के लिए खाना नहीं दिया। तो उन्होंने कहा था कि उनका ज़माना है, हमारा दौर आएगा।
हम्म।
तो हम हालात बदलने का इंतज़ार हम लोग भी कर रहे हैं।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Haque Media के जानिब से खुसूसी पेशकश हक बात पॉडकास्ट के नए एपिसोड में आप लोगों का इस्तकबाल है। ये हमारी खुशनसीबी है कि आज हमारे साथ एक ऐसे गेस्ट मौजूद हैं जिन्होंने बहुत कम वक्त में हिंदुस्तान में अपने एक्टिविज़्म में एक नई शोहरत और अपना एक मकाम पैदा किया। और ये अफसोस की बात है कि उनके इस एक्टिविज़्म की वजह से उन्हें तिहाड़ के अंदर एक साल एक महीना जेल भी काटनी पड़ी। आसिफ तन्हा साहब, बहुत इस्तकबाल है आपका। बहुत सारी चीज़ है जो आपसे गुफ्तगू करेंगे, जानेंगे। अ, सबसे पहले आप ये बताइए कि आपकी गिरफ़्तारी हुई थी, गिरफ़्तारी की वजह क्या थी?
हाँ, बहुत शुक्रिया। आ, हक न्यूज़, आ, हक बात कही जानी चाहिए और हमारा एक्टिविज़्म का पूरा बेस ही हक पे था।
सुभान अल्लाह।
तो जो है कोशिश रहेगी कि हक की लड़ाई थी, हक बोला जाए और हक बात बताई जाए।
हम्म, हम्म,
देखिए असल में गिरफ़्तारी का जो वजह था आ, वो ये था कि दिल्ली के अंदर जो है वो सीए और एनआरसी का प्रोटेस्ट चल रहा था। आ, दिल्ली के अंदर ही नहीं, आ, दिल्ली से शुरू हुआ और पूरे इंडिया में जो है वो सीए और एनआरसी का प्रोटेस्ट जो है वो फैला फूला और वो चल रहा था।
हम्म, हम्म,
लेकिन जो फासिस्ट ताकतें हैं उनको ये चीज़ हजम नहीं हो रही थी कि इतना बड़ा प्रोटेस्ट, एहतजाज वो भी एक कम्युनिटी कैसे कर रही है, क्यों कर रही है।
हम्म, सही।
आ, क्योंकि वो उस कम्युनिटी की आइडेंटिटी की लड़ाई थी, तो उनको अपनी लड़ाई लड़नी थी और वो मजबूती से लड़ रहे थे।
हम्म,
तो उसको ख़त्म करने के लिए दिल्ली में जो है वो दंगे कराए गए, दिल्ली के नॉर्थ ईस्ट में।
सही।
और जब नॉर्थ ईस्ट में दंगे हुए फरवरी में, और वो दंगे जो है वो 25-26 फरवरी में जो है हुए, और उसके बाद जो है
हम्म,
कोविड आ गया।
सही।
तो मार्च में कोविड कोविड था।
हम्म।
कोविड दंगे के बाद एक महीने के बाद कोविड आया, लॉकडाउन लगा और उसके एक महीने के बाद जो है delhi police को ये मौका मिला कि ये जो सीए और एनआरसी के प्रोटेस्ट जिन लोगों ने शुरू किया था, जिन लोग उसमें फ्रंट लाइन में थे उनको जो है अभी अरेस्ट कर लिया जाए लॉकडाउन का फ़ायदा उठाकर, ताकि जब फ्यूचर में जब लॉकडाउन ख़त्म होगा तो दोबारा से फिर इस वो इस तहरीक को, इस आंदोलन को जो है दोबारा से नहीं खड़ा कर सके।
लॉकडाउन लग गया। हम्म। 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 हम्म।
तो वो एक फेक एलिगेशन लगाए कि ये वो लोग हैं जिन्होंने कॉन्स्पिरेसी करके दिल्ली के नॉर्थ ईस्ट में जो है वो दंगा किया और वो लार्जर कॉन्स्पिरेसी का केस बना के हम लोगों को जो है वो अरेस्ट किया गया।
हम्म। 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 अच्छा, इसमें ज़्यादातर लोगों की जो गिरफ्तारी हुई है, जो जैसे आपकी भी जो गिरफ्तारी हुई, तो आप तमाम स्टूडेंट्स हैं, कोई ग्रेजुएशन के स्टूडेंट है, खुद आप उस वक्त ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स थे, कई लोग पीएचडी कर रहे थे, कई लोग मास्टर्स में थे, रिसर्च में थे लोग। तो एक तरफ तो स्टूडेंट्स हैं, दूसरी तरफ लार्जर कॉन्स्पिरेसी का आप लोगों के ऊपर इल्ज़ाम लगा और चार्जशीट में कई सारी ऐसी बातें हैं, तो क्या आप लोगों का रोल था दंगे में?
देखिए पूरे हम लोग जो भी लोग इसमें अरेस्ट हुए हैं, वो खासकर जिनका ताल्लुक जामिया नगर से है, उनमें से मैं ये कह सकता हूँ कि ज़्यादातर लोग जो है वो नॉर्थ ईस्ट नहीं गए, जिस इलाके में दंगे हुए उस इलाके में उनकी विजिट नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अगर कुछ लोग गए भी तो वो एज अ स्पीकर गए, वो सीए को समझाने के लिए गए, एनआरसी को समझाने के लिए गए, जो वो समझते थे, जिस जो हम समझते थे, जिसका हम विरोध कर रहे थे और जिसको पूरा देश विरोध कर रहा था, वो तमाम लोग विरोध कर रहे थे जो उस उस सीए और एनआरसी को समझ रहे थे कि इससे जो है क्या नुकसान होने वाला है।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो लोग तो नॉर्थ ईस्ट गए नहीं, जो खासकर ज़्यादातर अरेस्टिंग जामिया नगर से हुई, जिसमें मैं अगर नाम गिनाऊँ आपका तो उसमें जो जामिया से पहले अरेस्टिंग हुई वो मीरान हैदर की हुई, उसके बाद सफूरा जरगर की हुई, शिफाउर रहमान की हुई, मेरी हुई और जो है शर्जिल इमाम की हुई, पहले हो गई उनकी अरेस्टिंग।
हम्म। हम्म। सही। हम्म। हम्म। पहले हो गई थी उनकी। सही।
तो वो लोग वो कभी नॉर्थ ईस्ट गए नहीं।
सही।
तो आ, वो आप कैसे कह सकते हैं कि इन्होंने जो है वो कॉन्स्पिरेसी के केस को जो है वो किए।
हम्म।
अलबत्ता हाँ, प्रोटेस्ट चल रहा था, लोग जा रहे थे।
हम्म।
अगर सपोज that कि कोई जामा मस्जिद गया, अभी भी हम लोग जाते हैं जामा मस्जिद घूमने, खाना खाने, अगर कोई जामा मस्जिद गया तो वो जब जामा मस्जिद में प्रोटेस्ट चल रहा है तो ऑब्वियसली वो उस रूट से होते हुए जाएगा या वहाँ पे रुक गया, खड़ा हो गया, देख लिया कि क्या चल रहा है।
हम्म। सही। हम्म। सही। हम्म।
क्योंकि हिंदुस्तान में तो एक कल्चर है कि अगर सड़क में जो है कोई बंदर भी लेके अगर आ जाए या जेसीबी चलाई जा रही है तो पूरा पूरा मजमा जो है उसका वीडियो बनाता है।
जेसीबी की। सही।
जबकि इतना बड़ा प्रोटेस्ट चल रहा है, जो पूरी तमाम लोगों को नॉलेज है कि सीए जो है वो गवर्नमेंट के लाए गए जो है वो काले कानून है, वो जो है ड्रैकोनियन लॉ है जिसको जो है इस देश का मुसलमान विरोध कर रहा है क्योंकि वो सबसे ज़्यादा इस लॉ के ज़रिए उसको इफ़ेक्ट हो रहा है, सबसे ज़्यादा नुकसान उसको पहुंचेगा।
सही। हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब वो तमाम लोग वहाँ जाते थे।
हम्म।
आप देखेंगे कि प्रोटेस्ट जो है वो शुरू जामिया में हुआ और जामिया में किस तरह से जो है वो ब्रुटलिटी हुई और जो है उसके बाद शाहीन बाग का प्रोटेस्ट बना तो जामिया से बड़ा प्रोटेस्ट शाहीन बाग का बन गया।
हम्म।
फिर जो है शाहीन बाग से वो प्रोटेस्ट निकलता है तो यूपी में जाता है, फिर यूपी में जगह जगह पे प्रोटेस्ट होता है, यूपी से वो प्रोटेस्ट निकलता है तो बिहार में जाता है, बंगाल में जाता है, तो पूरे इंडिया में वो फैलता चला गया।
सही। सही सही। सही।
तो अब ये कैसे आप कह सकते हैं कि जामिया के स्टूडेंट्स जो पढ़ रहे हैं, जो ग्रेजुएशन में हैं, जो पीएचडी में हैं, वो पूरे देश में प्रोटेस्ट चला रहे थे?
हम्म।
अगर आप ये एलिगेशन ये कह रहे हैं कि इन्होंने कॉन्स्पिरेसी की है, तो इन्होंने सिर्फ कॉन्स्पिरेसी तो शाहीन बाग में भी कर सकते थे।
हम्म। सही।
और मतलब अगर कॉन्स्पिरेसी तो फिर दूसरी जगह पे भी कर, नॉर्थ ईस्ट में ही क्यों किए? मतलब
अच्छा, इस कॉन्स्पिरेसी के हवाले से जब बात आती है तो एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग है कि जिस यानी जो इक्यावन लोगों की जो मौत हुई दिल्ली राइट में, तो सैंतीस मरने वाले मुसलमान थे। तो एक कम्युनिटी जिससे मरने वाले लोग ज़्यादा हैं, उन्हीं के लोग ज़्यादा अरेस्ट भी हो रहे हैं, और जिनके कम्युनिटी से कम लोग मारे गए उनमें से जो जिन लोगों का ज़्यादा नाम आता है कि अभी तो हम जा रहे हैं, बाद में फिर हम आ, हमें कोई रोक नहीं पाएगा, और बहुत जो गोली मारो सालों को इस तरह की जो बातें हुई, उन लोगों की तो गिरफ्तारी नहीं हुई।
देखिए, असल में क्या है कि हिंदुस्तान में जब अभी तक जितने भी दंगे हुए हैं वो जो है उसमें सबसे ज़्यादा नुकसान अगर किसी कम्युनिटी का हुआ है तो वो मुस्लिम कम्युनिटी का हुआ है।
हम्म। हम्म। सही, फिर चाहे वो जान का हो, माल का हो,
चाहे वो मुजफ्फरनगर का हो, चाहे वो गुजरात का दंगा हो, चाहे वो बिहार का दंगा हो।
सही।
आप मतलब इंडियन हिस्ट्री में अगर आप देखेंगे, आप जब देखेंगे बंगाल का एटलीस्ट दंगा आप उठा के देखेंगे तो उसमें भी सबसे ज़्यादा जो है वो आ, लोग जो अगर शहीद हुए हैं तो वो मुसलमान हैं।
हम्म। सही।
तो आ, यही हाल दिल्ली दंगे में भी हुआ। आप कहते हैं कि अगर एक कम्युनिटी, एक कौम जो है अगर प्री प्लान तरीके से दंगे करे तो उसको इतना नुकसान हो जान का, पॉसिबल ही नहीं है।
हम्म। सही। सही।
और मुसलमान ने आज तक कभी जो है वो आ, प्लान नहीं किया किसी दंगे को।
सही।
और जो मुस्लिम कम्युनिटी के लीडर्स हैं, जो इमाम हैं, जो बुज़ुर्ग हैं, वो हमेशा जो है अपने बच्चों को रोकते हैं कि आप जो है मत जाओ दंगे में, आप जो है अगर वहाँ पे किसी तरह का माहौल ख़राब हो रहा है तो वो घर से निकलने नहीं देते।
हम्म। सही। हम्म।
तो हम लोग उस मतलब ख़ासकर क्योंकि हमने उस में रहे हैं तो हमारी फैमिली है या आस पड़ोस के लोग हैं वो जाने नहीं देते हैं।
हम्म। सही।
अभी जो कह रहे हैं कि जो है आ, इतना आप जैसा कि आपने कहा कि मुसलमानों के इतने बड़े नुकसान हुई और उनकी अरेस्टिंग नहीं हुई, तो मुझे एक जो है वो रिपोर्टर की न्यूज़ अभी दो दिन पहले मेरे नज़र से गुज़री कि उसमें वो हिंदुस्तान लाइव के नाम से चलाते हैं फ़रहान फ़रहान य फ़रहान यहिया।
हम्म। हाँ, यहया फ़रहान सही।
तो वो उनको का एक वीडियो जो है वो मेरे नज़रों से गुज़रा कि जब दंगा शुरू हुआ तो एक लेडीज़ आई और वो पत्थर उठा के मारी जो अ, ब रग ब हाँ, मतलब उन्होंने रा नाम तो अ, जो है अ, उसमें नहीं लिया क्योंकि मैं उस वीडियो की बात कर रहा हूँ।
रागिनी तिवारी। हुँ। हुँ। हुँ।
वो उसने जो है वो अ, भगवा कलर का कपड़ा पहनी हुई है, उसने पत्थर उठाए, उसने मारी और फ़रहान ने जो है ये कह रहा है कि ये देखिए इसने पत्थर चलाई है और ये क्यों चलाई है, ये लेडीज़ कौन है?
हुँ। हुँ।
उसको तब तक कोई नहीं जानता था कि अ, मेबी हो सकता है कि वो क्या नाम है हाँ, रागिनी तिवारी हो मे हो सकता है, लेकिन उस वक़्त तो उसको कोई नहीं जानता था।
सही। हुँ। मैंने वो वीडियो मैंने भी देखी है। हाँ, हाँ। हाँ, वही है वही है।
तो फ़रहान साहब अपनी वीडियो में ये कह रहे हैं कि ये देखिए ये लेडीज़ कौन है, ये क्यों दंगा चलाई, ये क्यों क पत्थर फेंकी है, इसने जो है वो अ, छेड़ी है, इसने जो है वो उकसाई है उकसा रही है।
सही है। हुँ। हुँ। उकसाया है लोगों को, हाँ।
तो जबकि वो ये वीडियो पुलिस के सामने है, लेकिन फिर भी वो बची हुई है।
हुँ।
और वो लोग जो प्रोटेस्ट कर रहे थे अ, जिनकी सबसे ज़्यादा लोग शहीद हुए, जो सबसे ज़्यादा जो है जिनका जान के और माल का नुकसान हुआ, जिनके घरों को जो है वो तोड़ा गया, जिनके जो है इबादत गाहों पे हमला किया गया और उन्हीं के लोगों को सबसे ज़्यादा अरेस्ट करके जेल में डाला गया।
हुँ। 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 हुँ, हुँ।
मैं अपनी अरेस्टिंग को अ, जो है वो अफ़सोस का अ, ये नहीं मानता हूँ कि मैं मेरी अरेस्टिंग हो गई तो या लेकिन मैं उन लोगों की अरेस्टिंग पे जो है अपने अ अ, अफ़सोस करता हूँ जिन्होंने कुछ भी नहीं किया, जिनके घर भी चले गए, जिनके हाथ भी टूटे, पैर भी टूटे, जिनके सर भी फटे, जिनके घर से जो है वो अ, ल जनाज़े भी उठे हैं और उनके घर के लोग जो है वो जेलों में अभी तक बंद हैं।
हुँ, हुँ।
तो हमको उनके लिए ज़्यादा जो है वो तकलीफ़ है अपने अंदर।
हुँ। नहीं तो जब आप ये कहते हैं कि जिन लोगों का नुकसान हुआ वो जेल चले गए तो उनके लिए आपको ज़्यादा तकलीफ़ है। आपके अरेस्टिंग पे ज़्यादा तकलीफ़ नहीं है, तो क्या आप मुलव्विस थे इसमें?
नहीं, मैं कह रहा हूँ मैं मुलव्विस तो नहीं था, लेकिन मतलब मेरा मे मेरे साथ सिर्फ़ मेरा नुकसान हुआ, मेरे मेरी तालीम का नुकसान हुआ, मेरी फ़ैमिली अ, क या मेरे जान का या मेरे घर से किसी का जान नहीं गया, किसी किसी का किसी माल का नुकसान नहीं हुआ।
हुँ। हुँ। सही। सफ़र कर दिया। हुँ, हुँ।
लेकिन वो लोग जो उस इलाके में थे, जिनको नुकसान पहुँचाया गया और उनकी
हुँ, हुँ। सही। यानी एक तरफ ये कि उनके भाई का जनाज़ा उठ रहा है, वालिद साहब का जनाज़ा उठ रहा है, घर पूरा बर्बाद हो गया, जल गया, लूट लिया गया और उनके जवान बच्चों को ज जेल ले जाया गया, सही।
फिर भी वो जेल में
अच्छा ये बताएँ कि जब आपकी गिरफ़ एग्ज़ैक्टली बिल्कुल ये अफ़सोस की बात है।
तो वो ज़्यादा तकलीफ़देह है।
ये बताएँ कि जब आप जेल गए और ज़ाहिर-सी बात है पहली मर्तबा आप जेल गए, तो वो कैसा एक्सपीरियंस था? क्या हुआ था? कौन-सा दिन था? और आपको क्या पहले से मालूम था कि हाँ, आपको गिरफ़्तार किया जाने वाला है?
उहुँ। असल में अ, दिन तो नहीं याद है, तारीख़ याद है।
हुँ, हुँ। क्या सुभान अल्लाह।
वो तारीख़ असल में दिन याद इसलिए नहीं हुआ कि तारीख़ याद रहेगी तो दिन तो खुद ब खुद कैलेंडर से पता चल जाएगा।
हाँ। सही, सही, सही।
तो अ, तारीख़ याद है मेरी अरेस्टिंग जो है वो अ, अरेस्टिंग से पहले मैं जो है अ, एक अ, इन्वेस्टिगेशंस की बात करती हूँ। वो इन इन्वेस्टिगेशन भी नहीं है, वो इंटरोगेट का जो है वो बात करता हूँ कि मुझे जो है सबसे पहले 10 अप्रैल को जो है पहली बार अ, delhi police ने जो है वो उठा कर ले गए।
क्या? हुँ, हुँ। सही।
10 अप्रैल 2022 को दिल्ली पुलिस हमको ले गई शाहीन बाग से उठाकर और वहाँ पे ले जाके उन्होंने मुझे जो है वो इंट्रोगेट किया, मेरे फ़ोन को सीज़ कर लिया अ, मेरे वॉलेट को रख लिया, फिर दोबारा मेरे रूम पे आए, वहाँ उन्होंने रेड किया, मेरे रूममेट।
अच्छा। हुँ। सही। हम्म। अच्छा, लहजा कैसा इस्तेमाल कर रहे थे जब इंट्रोगेट कर रहे थे पुलिस वाले?
हाँ, मैं वहाँ पे आऊँगा।
ओके।
तो मैं वो पूरी बात, तो उन्होंने जब मुझे लेकर गए वहाँ और इन, मतलब इंट्रोगेट अभी शुरू नहीं किया, अभी ले जाके बैठाए हैं, मेरे सामान को इन्होंने सीज़ कर लिया और उसके बाद जब इन्होंने इंट्रोगेट शुरू किया तो पहले तो इन्होंने अ, मेरे नाम, जो कि उनके पास ऑलरेडी सब कुछ था, मेरा नाम, पेरेंट्स का नाम, मैं किन के साथ रहता हूँ यहाँ, मैं क्या करता हूँ, मैं क्या पढ़ता हूँ और मैं क्यों पढ़ने आया हूँ, ये सारी चीज़ों पे बात हुई।
हम्म। हम्म। सही। हम्म। हम्म। हम्म।
फिर उन्होंने कहा कि तुम इसका तुम लोग इसका विरोध क्यों कर रहे थे सीए का।
हम्म।
फिर उन्होंने मुझे सीए समझाने की कोशिश की, जो अमित शाह जो है पार्लियामेंट में समझाने की कोशिश कर रहे थे।
सही।
तो उसके बाद जो है क्योंकि मैं तो सीए हम अच्छे से समझ रहे थे और हमको वो सब सीए समझाए तो मतलब अफसोस की बात है, मैंने पिछले तीन महीने सीए ही समझाया था लोगों को।
हम्म। हम्म। सही।
तो बहरहाल वो हमको अमित शाह वाली सीए समझा रहे थे, तो मैंने उनसे बोला कि मैं तो ये ऑलरेडी जो है यूट्यूब पे सुन रखा हूँ और Videos आ चुके हैं कि पार्लियामेंट में जो है जो भाषण हुए थे उसी की ए, आप बात कर रहे हैं, लेकिन मैं जो बात कर रहा हूँ वो ये है।
हम्म। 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 हम्म।
तो बोला अच्छा, फिर लेकर गया, फिर बोला कि आप किस ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हो, तो मैं उनको कहता था S I O,
सही। हम्म। अच्छा। हाँ।
S I O student Islamic organisation, ठीक है।
हाँ। हाँ।
वो उसको क्या कहते थे, S I M, S I M एक जो है वो ऑर्गेनाइजेशन थी, जो बैन ऑर्गेनाइजेशन थी, वो बार बार उसको लेकर आ रहे थे।
अच्छा। हाँ। जो बैंड ऑर्गेनाइजेशन थे। हाँ सही। हम्म।
मैं उसको एस I O कहता था, वो एस I am कहते थे, ठीक है।
हम्म।
तो वो था। फिर अच्छा ये एस I O क्या है, वो फिर जमात इस्लामी क्या है, मैं उनको बताया कि उसकी जो है वो स्टूडेंट विंग है जमात इस्लामी की, तो जो उनको सब कुछ नॉलेज है।
सही।
उसके बाद बोला, उसके बाद उन्होंने बोला कि एक आए और उन्होंने कहा कि ये एस I O नहीं, ये तो I S I S का आदमी है।
अच्छा।
तो आप सोचिए कि एक मेंटली जो है वो जो है किस तरह से प्रेशर बनाए। और उसके बाद उसने कहा कि बताओ कि वहाँ दंगे किसने कराए, क्यों कराए, दंगे कैसे हुए, अगर तुम नहीं करोगे तो ठीक है, तुम तो इसमें बच के चले जाओगे, लेकिन मैं तुमको जो है वो I S I S के केस में अंदर कर दूंगा, अलकायदा के केस में।
हम्म। हम्म।
मतलब मैंने वो ऐसे ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस के नाम सुने जो मैंने पहले नहीं सुन रखे थे कि अच्छा ये इस तरह के भी जो है वो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इस नाम से भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनको मैंने नहीं सुन रखा था।
हम्म। सही। इस नाम से भी। सही।
तो ये जो है इस तरह से आपको ज़हनी तौर पे जो है टॉर्चर करते हैं, क्योंकि वो फिज़िकल टॉर्चर तो नहीं किया, लेकिन ज़हनी टॉर्चर उन्होंने बहुत ज़्यादा किया कि तुम्हारे घर से जो है वो तुम्हारी माँ को उठा लाऊंगा, तुम्हारी बहनों को उठा लाऊंगा, ठीक है, तुम्हारे घर बर्बाद कर दूंगा।
हम्म। टॉर्चर कर देना। हम्म। हम्म।
तो इस तरह की चीज़ें जो है वो इंटरोगेट में होता है। ये जुडिशरी को भी पता है, ये जो है वो तमाम लोगों को पता है कि पुलिस का जो रवैया है ड्यूरिंग द इन्वेस्टिगेशन वो बहुत बुरा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा तो फिर ये कि गिरफ्तारी हुई आपकी और
नहीं, ये तो हमारी अरेस्टिंग मतलब ये तो इंटरोगेट करके हाँ, उसके बाद उन्होंने क्योंकि मुझे फ़ीवर था और फ़ीवर जो है वो सिम्पटम ऑफ कोविड था।
ये इंट इंटरोगेशन का पा, पार्ट है।
तो उन्होंने मुझे जो है वो उनको उनको ये फ़ील हुआ अ, कि कि इसको जो है अभी फ़ीवर भी है हाँ, खौफ़ भी था।
अच्छा। हम्म। और ये अप्रैल की बात है उस टाइम पे खौफ भी था कोविड का।
तो अब इनको जो है ये था कि अ, फ़ीवर है और कहीं वो कोरोना का सिम्पटम ना हो तो इनको छोड़ दो, उसने मुझे छोड़ दिए।
हम्म।
और उसके बाद अ, अप्रैल के बाद जो है उन्होंने मई तक मुझे अ, टच नहीं किए बिल्कुल भी।
हम्म। ओके।
और उसके बाद उन्होंने 17 मई 2020 अ, शाम साढ़े 7 बजे मग़रिब के बाद जो है उन्होंने मुझे अरेस्ट किया और रमज़ान चल रहा था, अफ़तार करके मैं नमाज़ पढ़ के बैठा था अ, इसी साइज़ का कप लिया था मैं और जो है वो चाय अ, लेके मैं बैठा था और हमारे एक साथी हैं और इत्तेफ़ाक से उस साथी का अभी फ़ोन भी आया जिन्होंने ख़ैरियत पूछ रहे थे मुझसे अभी, कि उनके फ़ोन पे फ़ोन आया कि उन्होंने मुझसे बोला कि क्या नाम है अ, ये delhi police के लोग जो हैं वो बार-बार तुमसे मिलना चाह रहे हैं, क्योंकि वो मेरा फ़ोन तो उन्होंने ऑलरेडी इन्वेस्टिगेशन में 1 मंथ पहले सीज़ कर चुका था, तो उन उनका नंबर लिया हुआ था, तो उसके नंबर पे फ़ोन करके फिर उन्होंने मुझे बुलाया कि अब मैं फ़ोटो क्लिक करना चाहता हूँ आपका।
हम्म। अच्छा मगरिब बाद। हम्म। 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 अच्छा। सीज़ कर लिया था। सही। हम्म। अच्छा।
और मैं जिस फ़ोन से उनसे बात कर रहा था, मैं वो आईफ़ोन लिया हुआ था। देखिए मतलब सुनिए कि क्या मतलब हँसी आती है कभी-कभी।
हम्म। हम्म।
उसने मुझसे बोला कि मैं अ, कि मैं आपका फ़ोटो लेना चाहता हूँ, कुछ अफ़सर जो है आपके फ़ोटो माँग रहे हैं।
हम्म।
तो हमने कहा कि मैं तो आईफ़ोन से आपसे बात कर रहा हूँ, इससे अच्छे फ़ोटो आते हैं, मैं क्लिक करके भेजता हूँ। बोले नहीं, नहीं मैं तो अपना फ़ोन से क्लिक करूँगा। मतलब वो इतना बेवकूफ़ समझते हैं लोगों को।
सही।
मैंने कहा ठीक है, मुझे तो मुझे फ़ील हो गया था कि ये मुझे अरेस्ट करके ही ले जाएँगे। तो बहरहाल मैं अपने रूम के पास गया और वहाँ पे देखा तो चारों तरफ से जो है वो अ, लॉकडाउन में वैसे ही एक बहुत इम्पोर्टेंट बात ये है कि लॉकडाउन में तो वैसे ही पूरा सन्नाटा था, लेकिन फुर फिर भी पूरे एरिया को जो है उन्होंने छावनी में तब्दील किया हुआ था।
हम्म। अच्छा इसमें हम्म। हम्म। तब्दील किया हुआ था।
मतलब ऐसा लग रहा था कि कितना बड़ा गैंगस्टर या हाँ, टेररिस्ट को ये लोग उठाने आए हैं।
ज़हन में हाँ। नहीं हाँ ज़हन में ये है ना कि कोई खूंखार टेररिस्ट को उठा रहे हैं, इसीलिए झूठ भी बोल रहे हैं कि बस आपकी तस्वीर खींचनी है कि हो सकता है कोई बहुत खतरनाक टेररिस्ट हो तो वो भाग जाएगा, है ना? और इसीलिए पूरी तैयारी के साथ आए हैं कि अगर हो सकता है सामने से कुछ
नहीं, वो असल में उसका एक मैसेज देना होता है, इसको समझिए।
अच्छा।
वो तो ठीक है, मतलब आपकी बात से भी मैं एग्री करता हूँ, लेकिन ये है कि वो आस-पास की सोसाइटी को जो है ये मैसेज देने के लिए आते हैं कि अ, ये देख लो, ये करेंगे तुम्हारे साथ।
हम्म। हम्म। ये करेंगे। हम्म।
यू आर मुस्लिम, तुम्हारे साथ यही होगा।
हम्म। अच्छा।
तो ये मैसेज देना होता है असल में उनको।
हम्म।
उनको तो मतलब अ, ये नहीं है कि उनको अपनी डर नहीं है, उनको पता है कि इ मतलब अ, मुसलमान या अगर ये मुसलमान है तो ये कुछ भी नहीं।
हम्म।
इन्होंने आज तक कि कितने लोगों कितने मुस्लिम नौजवानों को अरेस्ट किया है टेररिज़्म के नाम पे और कितने लोगों ने इन पे अटैक किया है मुझे बता दें।
एग्जैक्टली। हम्म।
अलबत्ता इन्होंने ही जो है एनकाउंटर करके लोगों को मारे हैं।
हम्म, सही।
तो मतलब ये एविडेंस मतलब ये चीज़ें मौजूद है ना।
इनोसेंट ये बिल्कुल सही। सही।
मतलब अ अ, ये सारी चीज़ें मैं ऐसे हवा-हवाई नहीं बोल रहा हूँ।
हम्म, सही।
मेरे पास तो ऐसे केसेज़ हमने अभी तक नहीं पढ़े या नहीं देखे जो सामने आया हो कि जिसमें पुलिस पे जो है पुलिस ने अ, क्या नाम है अरेस्ट करने गई हो और उसको वो तो बड़े प्यार से उसको अरेस्ट करते हैं।
हम्म।
ये तो पता भी नहीं चलता कि इन्वेस्टिगेशन के नाम पे प्यार से कंधे पे हाथ रख के ले जाते हैं और एक हफ्ते, महीने, छः महीने के बाद अरेस्टिंग शो करते हैं।
हम्म, सही।
छः छः महीने तक मुस्लिम लड़के गायब हैं।
वो वो जो बुक आई थी बाइज़्ज़त बरी, उसमें एक स्टोरी थी, कश्मीर के कोई इंजीनियर थे, उनकी गिरफ्तारी हुई थी। कहते हैं कश्मीर से उनको गिरफ्तार किया था, गिरफ्तार क्या किडनैप किया था और पुणे से दिखाया उनकी गिरफ्तारी कि जो है उनके गाड़ी में बहुत ज़्यादा ख़तरनाक एम्यूनिशंस और वेपन्स मौजूद है। तो ये तो है, ये सारी चीज़ें समझ में आती है। और ख़ास तौर से जिस आपने वो जो एस I am जिसका ज़िक्र कर रहे थे, 2002 में वो ऑर्गेनाइजेशन बैन हुई और मैं किसी एडवोकेट को सुन रहा था कि इत्तेफाक से उन उस यानी सिमी के नाम पे जिन लोगों की गिरफ्तारियाँ हुई, किसी को पंद्रह साल, किसी को बीस साल के बाद रिहा किया और अब तक एक केस साबित नहीं हुआ है। और ये जो आप कह रहे थे ना कि डर बिठाने की कोशिश की जाती है, ये शायद वही डर है कि आज कोई उस बारे में बात भी नहीं करता है। और अब भी मेरे ख्याल से पचास हज़ार लोग उस उसमें झूठे केस में फ्रेम करके अंदर बंद कर दिए गए होंगे। टाडा का कन्विक्शन रेट एक परसेंट से भी कम था, जिसमें सेवेंटी सेवन थाउजेंड लोग अरेस्ट हुए, एक परसेंट से भी कम है कन्विक्शन रेट। यूएपीए का भी तकरीबन यही मामला है, तीन परसेंट से भी कम है कन्विक्शन रेट। और कितने तो ऐसे हैं जिसका भी ट्रायल भी शुरू नहीं हुआ है, चार्जशीट दो दो साल में वो हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें तो समझ में आती है। अफसोस इस बात की है कि इसके ऊपर लोग बात नहीं करते हैं। अच्छा ये बताएं कि जब आप जेल गए तो यानी एक जामिया का एक स्टूडेंट है जिसका कैंटीन पे उधार बाकी है, जिस जो दोस्तों में ऐसे रहता है कि एक दूसरे का कपड़ा शेयर कर रहा होता है ना, रेंट कैसे पे करना है उसको इस बात की फिक्र हो रही होती है, और उसको टेररिस्ट बना करके उसको ले जाया जाता है जेल में। तो क्या एक्सपीरियंस था जेल के अंदर आपका?
हाँ, नहीं नहीं मतलब वो तो आ, जेल तो सबसे पहले एक बात एकदम क्लियर कर लें कि जेल बहुत बुरी जगह है। जेल इस दुनिया में जेल से बुरी जगह नहीं है। मतलब लोग कहते हैं कि कब्र जो है वो, लेकिन कब्र को इंसान जो है वो आ, हमारा ईमान ये कहता है कि उसमें एहसास होता है, फील होता है, लेकिन आदमी मर जाता है, वो दुनिया नहीं देख पाती है, जो भी है उसके अंदर का है।
सही।
लेकिन जेल दुनिया की सबसे बुरी जगह है और मैं दुआ करता हूँ कि हमारा कोई दुश्मन भी जो है वो जेल ना जाए।
अल्लाह अकबर। हम्म, सही।
अब ये है कि एक आ, मैं जेल पहुँचा पहली मर्तबा तो क्योंकि हिंदुस्तान का पॉलिटिक्स जो है दो हज़ार चौदह के बाद वो चेंज हो चुका था और 2019 में जब इनकी सरकार आ चुकी थी तो वो और ज़्यादा जो है नफ़रत जो है वो फैल चुका था।
हम्म, हम्म,
तो आ, सड़क पे, दुकानों पे, कैंटीनों पे,
हम्म, हम्म, सही।
गैर अब हिंदू दोस्त जो है हमारे, उन तमाम के लोगों के जो लहजा है वो बदल चुका था और उसमें आपको जो है वो डिस्क्रिमिनेशन दिख रहा था कि सपोज that कि आ, एक मुस्लिम, दो मुस्लिम और दो हिंदू, चार लोग दोस्त हैं, तो अगर दो लोग जो है एक हिंदू और एक मुस्लिम जो है किसी के पास जा रहा है तो वो डिस्क्रिमिनेशन जो है वो दिख दिख रहा है।
हम्म, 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 सही। हम्म, सही।
तो वो डिस्क्रिमिनेशन था, वो डिस्क्रिमिनेशन जेल के अंदर भी था कि आप मुस्लिम हैं तो आपके साथ इस तरह का व्यवहार होगा।
सही। अच्छा। अच्छा।
आप मुसलमान हैं तो आपको खाने नहीं दिया जाएगा।
हम्म।
आप मुसलमान हैं तो आपको रोज़ा रखने नहीं दिया जाएगा।
अच्छा।
क्योंकि मेरी अरेस्टिंग रमज़ान में हुई थी। तो मैं जब जेल रमज़ान में पहुँचा था, तो जब जेल पहुँचा तो मुझे उन्होंने अफ़तार के सहरी के लिए खाना नहीं दिया।
हम्म।
मुझे मतलब अफ़तार के लिए खाना नहीं दिया।
हम्म।
तो ये है कि नॉर्मल हाँ, दिन में फिर वो आपको दे देते थे। तो ये ये डिस्क्रिमिनेशन है बेसिकली कि अच्छा इसमें भी ये था कि आ, एक है एक ऐसा मुसलमान है जिससे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
हम्म।
ये चाहे वो उस दुनिया में रहे चाहे नहीं रहे, लेकिन एक ऐसा मुसलमान है जो बात करता है, जो बोलता है, जो चीज़ों को समझता है, जो चीज़ों को एनालिसिस कर सकता है।
हम्म। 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 सही। हम्म। रेसिस्ट करता है जो।
हाँ, तो वो उस तरह के लोगों को और ज़्यादा वो परेशान करते हैं।
हम्म। परेशान करता है।
तो वो ये था कि अच्छा वो इस तरह के केसेस में आया है, क्योंकि वो ऑलरेडी सारे केसेस मीडिया में थे, वो सोशल मीडिया में चल रहा था, वो प्रिंट मीडिया में न्यूज़ बन रहा था और प्रिंट मीडिया न्यूज़पेपर जो है वो जेल में आते थे, तो लोगों को पता चल जाता था कि कौन सा क्योंकि ये बंदा आया तो ये किस केस में आया है।
हम्म। हम्म। सही।
तो वो ये जो है डिस्क्रिमिनेशन जेल के अंदर हमको फेस करना पड़ा।
हम्म। अच्छा, कैदियों की तरफ से जैसे कि कुछ रिपोर्ट्स ऐसी भी हैं कि कुछ जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स थे उनको कैदियों ने भी मारा पीटा है, आपके साथ भी इस तरह का कोई इंसिडेंट हुआ?
देखिए असल में वो कैदी जो कन्विक्टेड हैं, यानी कि जो सज़ा याफ्ता कैदी हैं, वो जेल में ड्यूटी करते हैं, नौकरी करते हैं।
हम्म।
उन्होंने भी बिल्कुल वो टॉर्चर करते हैं, लेकिन वो क्या है कि आप खुद से नहीं करते हैं, वो जो पुलिस वाले अंदर होते हैं वो उनके इशारे पे करते हैं।
अच्छा।
उसमें उनका अगर वो थोड़ा सा रियायत करेंगे तो उनको नौकरी से हटा देगा।
सही।
ठीक है?
अच्छा।
और कुछ कैदी जो अपने उनके गुड बुक में आने के लिए जो है वो अ, अगर वो मतलब 19 बोलेंगे तो वो 20 करेगा।
हम्म। सही। हम्म।
तो वो इस तरह का चीज़ें रहती हैं वो। तो उसमें क्या है कि कुछ तो अपने आप को सेव करने के लिए, कुछ अपने आप को अच्छे दिखाने के लिए जो है उनके सामने, पुलिस वालों के सामने, ताकि वो उनकी नौकरी बची रहे, उनका काम चलता रहे, उनका घर चलता रहे, क्योंकि वो कन्विक्टेड है, अब उनका जेल ही सब कुछ है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसे कैदी के ज़रिए जो है ये लोग जुल्म करवाते हैं, ये लोग जो है वो टॉर्चर करवाते हैं।
हम्म।
तो वो हुआ, मेरे साथ भी हुआ और भी बाकी बहुत सारे लोगों के साथ होता है।
हम्म।
इस पे जेल पे असल में जो है आ, लोग कहते हैं कि जेल रिफॉर्म की जगह है, लेकिन आ, मुझे नहीं लगता कि इंडिया का कोई सिंगल जेल है और कोई सिंगल बंदा जो है वो रिफॉर्म होके आया हो।
सही। हम्म।
आप किसी एक सिंगल इंसान को जो चोरी के केस में गया हो, वो जो है बड़ा क्रिमिनल बन के वापस तो आ सकता है, लेकिन वो एक अच्छा इंसान बन के वापस नहीं आता है। उसका एक एग्जाम्पल हमको नहीं दिख, दिख रहा है इस सदी में कि कि कोई तब्दीली या कोई चेंजेस आ रहा है लोगों के अंदर।
सही। हम्म। सही।
तो जबकि ये सोशल मीडिया का ज़माना है, एक छोटी सी चीज़ भी जो है वो वायरल हो जाती है।
सही।
तो ये ये कुछ अच्छी चीज़ें भी तो हंड्रेड परसेंट अगर आए तो लोगों को पता चलेगा।
आनी चाहिए, सही बात है। हम्म।
तो ऐसा कोई केसेस नहीं है, अगर होगा तो आ जाए लोगों के सामने तो शायद मैं ये बात ना करूं, लेकिन अभी तक हमारे नज़रों के सामने से ऐसे कोई चीज़ें नहीं गुजरी है। तो रिफॉर्म होना चाहिए जेल का, जेल एडमिनिस्ट्रेशन का रिफॉर्म होना चाहिए, और जेल एडमिनिस्ट्रेशन जब तक रिफॉर्म नहीं होगा, जेल का जो है वो माहौल जब तक रिफॉर्म नहीं होगा, तब तक जो है वो वहाँ से आप अच्छी चीज़ों की उम्मीद नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म। तो वहाँ की लाइब्रेरी वगैरह के अंदर किताबें होती होगी, पढ़ने का मौका मिलता हो, आपने कुछ किताबें पढ़ी या मंगवाया हो पढ़ने के लिए?
किताबें हमारे असल में हमारे साथ ये था कि हमारे मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपने लॉयर्स का। हमारे लॉयर्स बहुत अच्छे थे, बहुत डेडिकेटेड थे, बहुत मेहनत से उन्होंने काम किए, जिसकी वजह से हमारे पास सभी चीज़ें जो हैं वो कोर्ट के ऑर्डर के थ्रू, क्योंकि जेल में तो उस वक्त कोविड की वजह से कुछ नहीं जा पा रहा था, लेकिन फिर भी हमारे लॉयर्स ने कोर्ट से ऑर्डर लेके आए और कोर्ट से ऑर्डर लाने के बाद जो है वो हमारे बुक्स और किताबें वगैरह, कपड़े वगैरह उन्होंने पहुँचवाए।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन जेल की जो खुद की लाइब्रेरी है आ, आ, वो उसमें कुछ इस तरह की बुक नहीं है कि जिसको पढ़ के इंसान जो है वो मोटिवेट हो सकता है, जिससे उसमें मतलब ऐसी ऐसी मैगजीन्स हैं कि अगर जो लोग ले भी जाते हैं तो वो फ़ोटो देखने के लिए जाते हैं, अच्छा इसमें ये फ़ोटो बहुत शानदार छपा हुआ है, ठीक है ना, और फिर उसको वो, वो फ़ोटो देखने के लिए ले जाएंगे, वो वो पढ़ने के लिए नहीं ले जाते हैं।
हम्म। हम्म। सही। हम्म। हम्म।
तो जेल की लाइब्रेरी में अच्छी बुक नहीं है, उसमें हम लोगों को जो है हेल्प करना चाहिए।
अच्छा।
आ, मैं तो जब निकला था तब भी ये सोचा था कि लेकिन वहाँ तक की रसाई नहीं हो पा रही है कि जेल की लाइब्रेरी में जो है वो किताबें भेजी जाए, लोग पढ़ें वहाँ पे, आ, वहाँ पे रिफॉर्म का काम हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम लोगों की भी आ, क्योंकि आ, कब कौन हमारे लोग चले जाएं इसकी इसका भरोसा नहीं है।
हम्म। अच्छा, कई सारे पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं और सब ज़्यादातर लोग तो तिहाड़ के अंदर ही हैं, तो किन लोगों से मुलाकात हुई? जैसे खालिद सैफ़ी हैं, उमर उमर खालिद हैं, उसके बाद अतहर खान हैं, शर्जील इमाम हैं, ये लोग हैं, इन लोगों से मुलाकात हुई?
देखिए असल में क्या है कि जेल में तिहाड़ में सब लोग अलग अलग रहते हैं। जो हमारे ये जितने नाम आपने लिए हैं इसमें और भी नाम ऐड कर लेंगे तो वो तमाम लोग हमारे मेरे को एक्यूज़ हैं।
सही, सेम केस में।
तो हाँ, को एक्यूज़ हैं, तो उसमें जो है आ, हमारे साथ तो शुरुआती दिनों में कोई नहीं था, हम अकेले थे। बाद में अतहर खान को जो है सेम जेल में लाया गया। तिहाड़ के अंदर दस जेलें हैं, दस दस जेलें तिहाड़ के अंदर है, अलग अलग नंबर्स के साथ।
सही, अच्छा। हम्म। सही।
तो अगर आप उसको देखेंगे कि आ, सारे लोग अलग अलग जेल में हैं, लेकिन अतहर मेरे साथ था।
हम्म।
आ, अतहर मैं तकरीबन तीन चार महीने पाँच महीने रहा था, उसके बाद अतहर जो है उस जेल में आया था। दो लोग साथ में थे तो एक वक्त अच्छा गुजर जा रहा था। फिर मैं निकल के आया तो उसके अंदर जो है वो थोड़ा सा वो रहा कि एक का बेल हो गया और अभी तक बेल जो है वो लोगों के नहीं हो रहे हैं।
हम्म।
लेकिन कोर्ट में जब हम आ, क्योंकि मैं एक ही बार जो है वो दो बार शायद मैंने कोर्ट प्रोड्यूस हुआ जेल से, तो उसमें सबसे मुलाकात हो जाती थी।
हम्म।
बाकी फिर लोगों को अलग अलग जेल में छोड़ दिया जाता था जिनको जो जेल है, तो साथ रहना थोड़ा कम पॉसिबल होता है जेल में, तिहाड़ में, क्योंकि वो अल्फ़ाबेटिक वे में चलता है कि अगर आप ए ए है और आर तो वो चार नंबर जेल में रहेगा।
अच्छा।
तो मेरा नाम भी आसिफ था, अतर का नाम भी ए से था, तो हम दोनों साथ में आ गए थे।
ऐसे था। सही।
बाकी सबके नाम के अल्फ़ाबेटिक जो है वो चेंज है, तो सब अलग अलग जेल में है।
हम्म। अच्छा, तो ये बताइए कि ये तो सारी चीज़ें जेल की रही। आपने बीच में एक बात कही कि काला कानून, गवर्नमेंट के ज़रिए लाया गया काला कानून, ड्रैकोनियन लॉ भी आपने कहा, और फिर सीए के कानून की वजह से पूरे हिंदुस्तान में एकदम तहरीक होती है, सीए एनआरसी पूरा जो चल रहा था, और अभी वापस से बात चल रही है कि इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा, कई सारे प्रपोजल्स भी आए हैं। तो अगर रिमाइंड कराना चाहें आप, तो ये है क्या एक्चुअली में सी एनआरसी? आप क्यों प्रोटेस्ट कर रहे थे या पूरे हिंदुस्तान में क्यों प्रोटेस्ट होने लगा?
देखिए, असल में क्या है कि सीए जो है वो बेसिकली सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है कि आप इससे जो है अगर इंडिया में हिंदुस्तान का कोई सिटीजन बनना चाहता है या सिटीजन बनेगा तो उसका क्या लॉ होगा अगर वो अदर कंट्री से आता है तो। तो वो एक पूरा कानून था जिसको इन्होंने चेंज किया।
सही।
आ, इसको इन्होंने इस तरह से चेंज किया कि आ, मतलब पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका से आने वाले जो इन मज़हब के लोग होंगे उसमें बुद्ध, पारसी, हाँ मतलब मुस्लिम्स को छोड़ के तमाम लोग जो होंगे उन तमाम लोगों को जो है वो ये नागरिकता देंगे सीए के ज़रिए।
अफगानिस्तान, बांग्लादेश, एक्सक्लूडिंग मुस्लिम्स, cristians. हाँ। हम्म, हाँ, हम्म,
तो ये तो सीए मतलब ये एक है सिटीजनशिप देने के लिए इन्होंने ये कानून बनाए और इस इसमें जो है ये सारे क्लॉज उन्होंने डाले।
हम्म, हम्म,
अब इन्होंने एनआरसी कराए।
हाँ, हम्म।
एनआरसी क्या है कि एनआरसी में जो है वो एनआरसी में ये क्या करते हैं, प्रूफ करनी है आपको कि आप इंडियन हैं या नहीं हैं।
सिटीजनशिप प्रूफ करनी है आपको। सही। हम्म,
वो कैसे प्रूफ करेंगे? आप अपने डॉक्यूमेंट्स के ज़रिए प्रूफ करेंगे। वो डॉक्यूमेंट क्या होगा? जो गवर्नमेंट आपको डॉक्यूमेंट देगी। अब मुझे ये बताइए कि मान के चलिए कि बहुत सारे लोग हैं जिनका घर जल गया है, घर टूट गया है, जिनके डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं, तो उनको ये डी डी वोटर कर देंगे, यानी उनके नाम के अंदर डॉटफुल जो है वो कर।
हम्म, हम्म, डाउटफुल। हम्म,
तो अब फिर उसके बाद आप उसके लिए कोशिश कीजिए, अपनी जो है वो नस्लें दिखाइए, नस्लें बताइए, फिर आप दौड़ भाग कीजिए, आप लाइन में लगिए और उसके बाद जो है आप अपनी सिटीजनशिप को प्रूफ कीजिए।
हम्म,
तो लेकिन उसमें भी जब आप वो सिटीजनशिप प्रूफ कर ले जाएंगे कि हाँ ठीक है, आपने जो है सिटीजनशिप प्रूफ कर दिए, उसमें भी आ, जो है डिस्क्रिमिनेशन होगा।
हम्म,
ये होगा कि अगर आप मुस्लिम्स हैं, मतलब चलिए जिन्होंने प्रूफ कर दिया वो तो बच गए, लेकिन जो प्रूफ नहीं कर पाए उसमें हिंदू भी नहीं प्रूफ कर पाएगा, मुस्लिम भी नहीं कर पाएगा और दूसरी कम्युनिटी के लोग भी नहीं प्रूफ कर पाएंगे।
हम्म,
बहुत सारे लोग ऐसे होंगे, ठीक है, मुसलमान थोड़ा ज़्यादा हो जाएंगे या हिंदू थोड़ा ज़्यादा होगा, मुसलमान थोड़ा कम होगा, तो वो एक अलग बात है, लेकिन प्रूफ बहुत सारे लोग नहीं कर पाएंगे।
हम्म,
जब नहीं कर पाएंगे तो ये सीए के जो ज़रिए जो है वो उनको सिटीजनशिप दे देंगे और मुसलमानों को जो है वो उससे रोक देंगे।
सही। हम्म, सही।
जो मैं तब भी बोलता था, अब भी बोल रहा हूँ कि ये ड्रैकोनियन लॉ है, ये काला कानून है, जिसमें मुसलमानों को जो है वो दूसरे किस्म की शहरी बनाने के लिए इन्होंने पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ये जो है सेकंड सिटीज़न हैं इस देश के, ये ये बनाना चाहते हैं, ये बताना चाहते हैं।
हम्म, हम्म। सही।
इसके लिए ये कोशिश कर रहे हैं।
अच्छा, तो वो क्या बात थी कि पूरे हिंदुस्तान में, यानी एक तो ठीक है कि आपके शहरियत का ख़तरा है, आपका घर का मसला है, लेकिन ये कि ऐसा क्या हुआ कि एकदम पूरे हिंदुस्तान के मुसलमान रोड पर आ गए और प्रोटेस्ट करने लगे?
क्योंकि आ, हम लोग कामयाब रहे और इसमें जो है इनका खुद का हाथ रहा।
हम्म। अच्छा।
मतलब हम तो हमारा तो एक पूरा कैंपेनिंग था कि हम घर घर जाएंगे, ठीक है, मतलब लोगों को सीए समझाएंगे।
हम्म।
जब जामिया में थे तो तमाम ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो बैठ के ये बातें करती थी कि हम तो लोगों के दरवाजे दरवाजे तक जाएंगे और सीए समझाएंगे।
सही।
हमारा इतना बड़ा विरोध करने का, ये करने का कोई प्लान नहीं था, लेकिन इसमें इन्होंने खुद हमारी हेल्प की है।
सही।
हम लोग दिल्ली की सड़कों पे विरोध जताना चाह रहे थे, विरोध बताना चाह रहे थे कि ये जो है एक्सेप्टेबल नहीं है, लेकिन इन्होंने जो है वो दिल्ली में जो प्रोटेस्ट हो रहे थे उसको जो है इन्होंने ख़त्म करने की कोशिश की और उसमें जो है इन्होंने जामिया के बच्चों पे जो है वो अटैक किया, जामिया में इंटर किया, जामिया के लोगों तेरह दिसंबर और पंद्रह दिसंबर को, जिसमें जामिया के बच्चों पे जो इन्होंने हमला किए और वो वो हमला मतलब हिंदुस्तान की तारीख़ का सबसे बुरा हमला छात्रों पे रहा और जिसमें जो है वो उनकी लाइब्रेरी तोड़ दी गई, उनकी जो है वो आ, उनके जो क्लासरूम में जो है वो आंसू गैस के गोले दागे गए, उनके कैंपसेस को पूरा जो है वो धुआं धुआं कर दिया गया और वो कैंपस के स्टूडेंट्स के आँख फोड़ दिए गए, दर्जनों लोग जो है हॉस्पिटल में एडमिट हुए।
हम्म। सही। सही। हम्म। तेरह दिसंबर, पंद्रह दिसंबर। हम्म। हम्म। एडमिट हो गए।
तो अब इतना नुकसान उन्होंने किया किस लिए कि ये जो है जो स्टूडेंट प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो प्रोटेस्ट को यहीं पे इतना कुछ कर देंगे तो ख़त्म हो जाएगा, लेकिन ये इमोशन से जुड़ा, ये जो इन्होंने जो दिखाए, तो क्योंकि जब ये सीए तो लोगों तक नहीं हम लोग पहुंचा पाए, वो अगर पहुंचता भी तो बहुत कम लोगों तक पहुंचता, लेकिन अब जुल्म की वजह से लोग ये जानने की कोशिश किया कि आखिर पुलिस ने इनको क्यों मारा, ये क्या कर रहे थे।
हम्म। लेकिन हम्म। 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 सही। जुल्म की वजह से। सही।
तो ये सीए का प्रोटेस्ट, ये सीए क्या है, ये सीए क्या है, तो सीए ये है, अच्छा एनआरसी, तो वो मैसेज उन तक पहुंचा, वो जो तो ये तो गलत नहीं कर रहे थे, ये तो सही कर रहे थे, तो हम भी करेंगे।
हम्म। वो इमोशनल अटैचमेंट हो गया। हम्म।
तो वहां से जो इमोशनल अटैच बना, उसके बाद वो जो है जामिया से प्रोटेस्ट निकला और शाहीन बाग की सड़कों पे पहुंचा। शाहीन बाग की माएँ जो है वो निकल के आई सड़कों पे और फिर वो एक तहरीक बना, मतलब हिंदुस्तान की तारीख का सबसे बड़ी बड़ा तहरीक जो है, जिनको औरतों ने जो है वो लीड किया, वो तहरीक जो है वो बना।
हम्म। सही। हम्म। लीड किया। सही।
और हिंदुस्तान में पहली बार जो है इतना लंबा चलने वाला प्रोटेस्ट था। उसके बाद इन्होंने फार्मर मूवमेंट्स जो है हमारे पैटर्न्स पे, यानी सी एन आर सी के पैटर्न पे जो है इन्होंने कंटिन्यू किया और चलाया।
सही।
लेकिन इस देश में जो है इतने लंबे समय तक प्रोटेस्ट करने का और जो है एहतजाज करने का जो है वो वो क्लास जो है ना तमाम लोगों को जो जो प्रोटेस्ट आज हो रहे हैं उसको हमारी माएँ और बहनों ने दिए हैं।
हम्म। अच्छा, इसमें एक चीज़ बताइए कि यानी ये किसी से ढका छुपा नहीं है कि जामिया और एएमयू में किस तरीके से स्टूडेंट पर बर्तर- बर्बरता हुई और कितना बुरी तरीके से मारा पीटा गया। लेकिन जहां तक मेरे पास अपडेट है कि अब तक delhi police पे एफआईआर नहीं हुई है।
वो असल में देखिए जामिया और असल में एडमिनिस्ट्रेशन जो है ना, खासकर जो है मैं जामिया का ही बात करूँगा क्योंकि मैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से हमारी पूरी हमदर्दी है, लेकिन वहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन के रवैये से मैं वाकिफ़ नहीं हूँ, मैं उनका कभी सामना नहीं किया हूँ।
हम्म, हम्म,
स्टूडेंट्स के संघर्ष को सलाम है, स्टूडेंट्स पे जो जुल्म हुआ है, जो हमारे पे हुआ उन पे भी हुआ है, अ, लेकिन वहाँ पे एफआईआर क्यों नहीं हो पाया तो वो ज़्यादा बेहतर बता पाएंगे, उसका नॉलेज हमारे पास अभी है भी नहीं।
हम्म,
तो मैं जहाँ तक जामिया पे हमारा है फोकस रहेगा कि जामिया का जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो बेसिकली इंद्रेश कुमार जी की गोद में है।
सही। हाँ, हाँ, ओके।
इंद्रेश जैसा चाहेंगे वैसा जामिया चलेगा।
हम्म, सही।
इंद्रेश सबको जो है प्रॉक्टर बनना है, सबको डीएसडब्ल्यू बनना है, कि सबको जो है वो वीसी बनना है, तो सब अपनी अपनी दौड़ में अपनी अपनी जो है, और ये कहा जाए कि ये सरकारी मुसलमान है,
हम्म, सही।
तो सरकार जैसा चाहेगी वो ऐसा करेंगे। इनको हक नहीं बोलना है, इनको जो है अपने छात्रों के साथ नहीं खड़ा होना है। मुझे मैं वो दौर याद करता हूँ जब मैं था नहीं दिल्ली में, लेकिन हमने देखा, हमने सुना, हमने पढ़ा कि एक वक्त ऐसा था जब पूरे बटला हाउस में जो है जामिया के स्टूडेंट्स को जो है वो टेररिस्ट घोषित कर दिया गया कुछ लड़कों को। तो वो दौर था कि जामिया के वाइस चांसलर जो है वो सड़क पे आ गया कि हमारे बच्चे जो हैं वो टेररिस्ट नहीं हो सकते हैं। तो जामिया ने वो दौर भी देखा है और जामिया ने ये दौर भी देखा है। वो दौर भी जामिया साथ अपने अपने जो है एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिल के लड़ा और इस दौर में जो है जामिया के छात्रों ने लड़ा।
सही।
तो ये ये इससे ये साबित हो गया कि ये जो लोग हैं, जो एडमिनिस्ट्रेशन में बैठे हुए लोग हैं, वो किसी काम के नहीं है।
हम्म,
ये बेसिकली जिम्मेदारी, क्योंकि जामिया का अगर कैंपस का एक शीशा भी अगर टूटा है, एक खिड़की भी अगर टूटा है, अगर पुलिस इंटर भी की है तो वो भी इलीगल है। वो बिना वीसी के परमिशन के कैंपस में इंटर नहीं कर सकती थी और कैंपस में इतना बड़ा इंसिडेंट हो गया और अगर एक एफआईआर नहीं हो रहा है तो ऐसी वीसी को जो है वो सड़क पर निकाल के लाना चाहिए और उससे सवाल पूछना चाहिए कि आपको इस कुर्सी में क्यों बैठाया गया है, या फिर आप जो है वो आरएसएस, सरकार और इंद्रेश की ही बात सुनेंगी।
सही।
आपको उसके लिए अगर है तो आप कहिए कि हाँ हम उसके लिए हम तुम्हारे नहीं है, लेकिन आप जो है वो जामिया का रोना रो रहे हैं और जामिया की खैर और उसकी बेहतरी की बातें करते हैं, ये सब हवा हवाई बातें हैं और आप आपका वक्त पूरा हो चुका है और आपने जितना बर्बाद करना था जामिया को कर लिया।
हम्म,
आई थिंक अब बर्बाद नहीं होगा।
हम्म,
ये बहुत बड़ा फेलियर है जामिया एडमिनिस्ट्रेशन का, उस पर जवाब दे।
हम्म,
ये लोग जवाब भी नहीं देंगे, असल में ये क्या जवाब देंगे, ये जवाब देने लायक भी नहीं बचे हैं। मैं ऐसा मानता हूँ कि ये जवाब देने लायक भी नहीं बचे हैं।
हम्म,
ये इनका सबसे बड़ा फेलियर है और इस इ, इन, इसकी तकलीफ़ और इसका एहसास जब ये ये इनकी उम्र हो जाएगी ना, जब ये आ, मतलब कब्र में जाने वाले होंगे ना, तब इसकी तकलीफ़ और इसका एहसास होगा कि हमने क्या किया है,
हम्म, सही। कितना बड़ा धोखा किया है,
कितना बड़ा धोखा अपने छात्रों के साथ, अपने बच्चों के साथ और अपने साथ किया है।
सही। कौन में
आप दूसरे के साथ क्या करोगे, आप उन्होंने हम लोग हमारे छात्रों के साथ नहीं, अपने साथ धोखा किया है। उसका एहसास आज नहीं तो कल वो होगा, मरने से पहले होगा, इसका मैं वादा करता हूँ।
सही।
अच्छा अ, मैं एस आर दारापुरी जो है रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर हैं उनका इंटरव्यू कर रहा था, तो उन्होंने एक बात बताई कि उत्तर प्रदेश के अंदर सबसे ज़्यादा कैजुअल्टीज़ हुई थी सीएनआरसी प्रोटेस्ट को लेकर के, तेईस लोग मारे गए थे। तो उन्होंने बताया कि यानी एक तो ये थे कि सीएनआरसी प्रोटेस्ट के अगेंस्ट कुछ लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे और कुछ लोग समर्थन में प्रोटेस्ट कर रहे थे। तो उन लोगों ने पहले पत्थर वत्थर चलाया, फिर इन लोगों ने थोड़ा रिटेलिएट किया, पुलिस ने इंटरवीन करके प्रोटेस्ट करने वाले जो मुसलमान थे उनमें से तेईस लोगों को मारा। तो हिंदुस्तान में तो
नहीं, ये ये गवर्नमेंट का डेटा है तेईस लोगों का।
अच्छा।
ये जो डेटा है ये गवर्नमेंट डेटा है कि तेईस लोगों ने मतलब जो नहीं गवर्नमेंट डेटा भी नहीं है, ये जो है वो न्यूज़ जिस पे बनी।
अच्छा।
ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो जिन पे न्यूज़ बनी ही नहीं, तो हमने ये डेटा हमने ही जो है पब्लिक, हम लोगों ने ही पब्लिक किया था।
अच्छा।
अच्छा, वो जो न्यूज़ के थ्रू जो जो आ, हमारे फ्रेंड्स जो है वो जो जर्नलिस्ट हैं जो वहाँ पे जा जा के जो है पता करके उनके फैमिली से मिलके बहुत जहाँ तक रीच हो सका था उनका अलग अलग जगह पे अलग अलग जो है वो जर्नलिस्ट जाके उसको निकाले। तो ये जो डेटा है वो अब पुलिस पुलिस ने भी उसी डेटा को कहा कि हाँ इतने ही मौत हुए जितना मतलब मीडिया रिपोर्ट में आए हैं।
मतलब ये कि इसका मतलब ये कि सच्चाई ये है कि तेईस नहीं बल्कि उससे ज़्यादा लोग मारे गए हैं।
हाँ बिल्कुल, जो जो रिकॉर्ड में नहीं है।
हाँ। ओके।
ना तो वो मतलब मीडिया रिपोर्ट में है ना वो पुलिस के रिपोर्ट में है।
और ये बहुत मुमकिन है क्योंकि जैसे मैंने कई सारे जो जेनोसाइड हुए हैं हिंदुस्तान में मुसलमानों का, उसके ऊपर मैंने रिपोर्ट्स की हैं। मुरादाबाद कत्लेआम में ये बात है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आज भी मिसिंग हैं, जिनका पता ही नहीं चला कि कब्र है या नहीं है, बॉडी है या नहीं है। तो ये बहुत समझने वाली चीज़ है, उसमें कोई मसला नहीं है। एक चीज़ ये बताएं कि C N R C protest इतना बड़ा प्रोटेस्ट था, इस प्रोटेस्ट में कई सारे इवेंट्स हैं, जैसे कि तेरह दिसंबर पंद्रह दिसंबर का जामिया और एएमयू का मामला है। उसके बाद पूरे हिंदुस्तान में जगह जगह अलग अलग लेवल पे प्रोटेस्ट हो रहा है। बहुत अच्छे अच्छे एक्टिविस्ट हैं, जर्नलिस्ट हैं, स्टूडेंट्स हैं जो आकर के अच्छी स्पीचेस दे रहे हैं, नई नई चीज़ें बता रहे हैं constitution के बारे में, हिंदुस्तान का जो अपना नेचर है उसके बारे में, ये सारी चीज़ें मतलब बहुत सारी नई नई चीज़ें आ रही हैं और वो प्रोटेस्ट ख़त्म होता है दिल्ली राइट के ऊपर, है ना?
नहीं नहीं, दिल्ली राइट्स पे नहीं खत्म होता है, वो कोविड की वजह से खत्म होता है।
अच्छा। ऑलमोस्ट वही है।
हाँ हाँ।
तो ऐसा क्यों है कि हमारे पास एक अच्छी वीडियो नहीं है पूरी डिटेल्ड कि जो है सारी चीज़ें क्यों हुई, कैसे हुई, कितने लोग मारे गए, यानी कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट्स क्यों नहीं है? मुस्लिम जर्नलिस्ट कहाँ हैं?
नहीं देखिए बहुत सारे आ, मुझे आ, मेरे नॉलेज में है, लेकिन इस पे ज़्यादा बात आ, आ, नहीं होनी चाहिए। जितनी रिपोर्टिंग लाइव रिपोर्टिंग वगैरह हुई थी वो आ, बहुत अच्छे तरीके से हुई और कुछ चीज़ें शूट किया हुआ है, लेकिन ये जो अरेस्टिंग और ये सारी चीज़ें जो हुई हैं उसकी भी उसने भी एक डर और खौफ का माहौल हुआ, जिसके बाद वो रिलीज़ नहीं हुआ।
हम्म।
कुछ तो आए भी हैं, धीरे धीरे चीज़ें निकल के आ रही हैं जिन्होंने शूट किया है बाकायदा पूरे पूरे दिन शाहीन बाग, जामिया और दूसरी जगहों पे जा जाके, तो वो रिकॉर्डेड है।
हम्म।
लेकिन वो असल में ये है कि अगर हम इसको अगर पब्लिक कर देते हैं तो कहीं जो है पुलिस उसी पे एक्शन ना कर दे। तो बहुत सारी टीम्स जो है वो शूट करके अब बहुत किताब आई थी मेहरबान की, फ़ोटो फ़ोटो बुक, तो वो सारे फ़ोटोज़ तो एटलीस्ट मेहरबान ने लिए थे, वो आई पब्लिक में, उसको इस बात का डर नहीं था कि क्या नाम है।
हम्म, हम देखेंगे।
लेकिन बहुत सारे साथी हैं हमारे जिन्होंने काम किए हैं इस पे, शायद वो अच्छे वक्त का इंतज़ार में है, जो मेरे नॉलेज में है।
हम्म। हम्म।
बहुत सारे साथी ऐसे हैं जिन्होंने जो है वो काम किए हुए हैं, बहुत सारे फ़ोटोज़, Videos, न्यूज़ सब है शूट किया हुआ, पूरी डॉक्यूमेंट्री आ सकती है, पूरी डॉक्यूमेंट्री बन सकती है।
हम्म।
तो वो सारी चीज़ें हैं अवेलेबल, अच्छे वक्त हो के साथ वो निकाला जा सकता है और वो रिलीज़ किया जाएगा, अच्छे वक्त का इंतज़ार है।
हम्म। उम्मीद करते हैं कि ऐसे हालात पैदा हों कि लोग जो है जान सकें कि चीज़ें क्या हुई और किस तरीके से कहाँ कहाँ गलती हुई और कैसे कम्युनिटी को एक एक कलेक्टिव फॉर्म में रिस्पॉन्स करना चाहिए।
जैसे आप अब हाँ नहीं मतलब बिल्कुल अभी इस सिचुएशन में जब सीए और एनआरसी के जब बात हो रही है, असल में मैं मुझे सबसे ज़्यादा जो तकलीफ़ है कि ठीक है हमारे अभी बहुत सारे साथी जेल में हैं, मेरे ऊपर बहुत सारी पाबंदी है, हम नहीं बोल सकते हैं, कुछ नहीं कर आ, कुछ सोच भी नहीं सकते हैं।
हम्म।
और ये है कि आ, अब मतलब कोर्ट की तरफ से भी पाबंदी है कि आप जो है आपकी इन्वॉल्वमेंट नहीं होनी चाहिए। तो बहरहाल हम आ, हमको हमारे ऊपर एक एलिगेशन है, जो फेक एलिगेशन है, हमको उसको प्रूफ करना है कि ये सारे एलिगेशन जो है वो फेक हैं, वो हम करेंगे।
हम्म।
लेकिन मुझे अपने जो है वो कौमी और मिल्ली लीडर्स से जो है वो तकलीफ़ है।
हम्म।
आ, क्या हर बार छात्र ही या स्टूडेंट ही इनिशिएटिव लेंगे? आप क्या कर रहे हैं? आपने एक इनिशिएटिव लिया था, वो भी आपके हाथ से चला गया। बाबरी मस्जिद का केस भी आपने जो है वो नहीं जीत पाए। ज्ञानवापी का इतना बड़ा मसला चल रहा है, आप नहीं जीत पाए। सरकार जो है सिविल कोर्ट यूनिफॉर्म का जो है वो बात कर रही है, आप उस पर कुछ नहीं बोल रहे हैं।
हम्म।
ट्रिपल तलाक आ गया, आपने उस पर कुछ नहीं किया। आप सिर्फ बयान दे देते हैं हम कोर्ट में केस लड़ेंगे जुडिशरी, मतलब आपने आप कहाँ कामयाब हुए हैं वो आप बता दें। मतलब मुझे इसकी शिकायत है। और जबकि आप आप जाते हैं, आप बैठते हैं, उन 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 जालिमों से आंख से आंख मिला के बात नहीं कर पा रहे हैं आप, मतलब आप अपने हक की बात नहीं कर सकते हैं, आपके आपके हर चीज़ में। तो मुझे बहुत ज़्यादा जो है वो अभी शिकायत है, तकलीफ़ है अपने कौमी और मिल्ली लीडरों से कि हर दूसरे दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लेंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अफसोस जताएंगे, कहेंगे कि हमें जुडिशरी पे पूरा यकीन है, पूरा भरोसा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर जुडिशरी पे यकीन होता और भरोसा था तो बाबरी मस्जिद क्यों नहीं मिला?
हम्म।
अगर जुडिशरी पे आपको इतना भरोसा है तो ज्ञानवापी में क्यों जो है वो पू, पूजा करने की इजाज़त दे दी गई? ट्रिपल तलाक क्यों लागू हो गया?
हम्म।
गवर्नमेंट फिर से सीए से सीए के लिए क्यों बात कर रही है?
हम्म।
तो ये सब सवाल है। और फिर भी आप जो है वो सिर्फ जो है आप कुछ करना नहीं चाहते हैं, आप कुछ बस ये है कि आप ये दिखा रहे हैं कि ये लोग हम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ले रहे हैं, हम इसके अगेंस्ट में हैं, पूरी कम्युनिटी पूरी कौम जो है ये मैसेज देना चाहते हैं जिनसे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, जिनसे क्योंकि आप आपकी बात मेरे ख्याल से आपके प्रेस प्रेस कॉन्फ्रेंस का तीन सेकंड भी जो है वो सुनना पसंद नहीं करेंगे कि किसने क्या बोला है।
हम्म। हम्म। सही।
तो आप आ, क्या मुसलमानों से कम तादाद थी किसानों की?
सही।
है ना इस देश में?
हम्म हम्म सही।
मतलब किसान तो कम है थे जो फार्मर जो पंजाब से और इधर से उधर से आए थे, ठीक है, उसमें उसमें मुसलमान किसान भी हो सकते हैं, लेकिन क्या मुस्लिम कम्युनिटी इस तरह का कोई विरोध नहीं कर सकती है? क्या हर वक्त मुस्लिम मुस्लिम औरतें सड़क पर सड़क पे निकल के आएंगी हर बार? क्या हर बार मतलब कि छात्र छात्र मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो सिनेरियो है हम्म, हाँ।
तो नहीं नहीं, मैं मैं आपकी बात समझ गया। मैं तो यहाँ पे आपको इंटरप्ट करूंगा कि हमारे मुल्क के जो सबसे बड़े आलिम हैं, माजरत अगर कुछ लोगों को बुरा लगे सबसे बड़े आलिम कहने पे, जमीयतुल उलमा हिंद के जो सदर हैं मौलाना अरशद मदनी साहब, उन्होंने तो वाज़ेह तौर पे ये बात कही कि जब तक हिंदू स्टूडेंट्स नहीं आते हैं इस प्रोटेस्ट में, हम सपोर्ट नहीं करेंगे इस प्रोटेस्ट को, C N R C protest में। तो उनका तो ये स्टैंड है कि मुसलमान अगर सिर्फ प्रोटेस्ट कर रहा है तो हम उसको सपोर्ट नहीं करेंगे।
फिर काहे जाके भाषण दे रहे थे? फिर क्यों जो है वो आ, आ, मतलब देवबंद देवबंद में जो है मैं देवबंद गया हूँ, मैं देवबंद में हमारी औरतें जो है अल्हम्दुलिल्लाह प्रोटेस्ट कर रही थी, हमारी माएँ हमारी बहनें जो है वो प्रोटेस्ट कर रही थी। मैं देवबंद के सहारनपुर के उस शहर में गया, गंगोह में गया, वहाँ जो है हमारे जो है वो जमीयत ने जमियत जमीयत की स्टेज पे गया, जमीयत में उसमें वहाँ मौलाना महमूद मदनी उस स्टेज पे थे और जो है आ, उस स्टेज पे गया, वहाँ से मौलाना महमूद मदनी ने क्यों उसका विरोध किया?
हाँ। अच्छा।
वहाँ तो कोई सिंगल हिंदू नहीं था।
सही।
मतलब मेरे पास फोटोज़ Videos हैं, अवेलेबल हैं, जिसमें मौलाना महमूद मदनी बैठे हैं, जहाँ मैंने तकरीर की है गंगोह के अंदर।
हम्म हम्म।
फिर क्यों किया जमीयत ने ये सब? मैं वही कह रहा हूँ ना, अपने आप को आ, आ, जो है वो सेफ जोन में रखने के लिए, अपने आप को सेफ जोन में रखने के लिए
हम्म। तो क्यों ना रखें अपने आप को सेफ जोन में? क्या क्यों अपनी वो गर्दन दे दे?
आप आ, आ, नहीं नहीं सेफ जोन में आप कहाँ पे सेफ जोन में, मतलब आप एक पूरी पू, आ, आ, सिर्फ अपने आप को कि आप जो है गवर्नमेंट की नज़र में बहुत अच्छे हैं, गवर्नमेंट आपको कभी जो है वो भारत रत्न और फला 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 अवार्ड से जो है वो नवाज, ये ये उसी उम्मीद में ही बैठे हुए हैं ना, समस्या ये है, वो उस मूड से बाहर ही नहीं निकल पा रहे हैं।
वो तो कांग्रेस देती थी, ये कहाँ दे रही है? हम्म। अच्छा, एक बात और, जैसे आपने बाबरी मस्जिद और ज्ञानवापी मस्जिद की बात कही, बाबरी मस्जिद के बारे में हमारे जो ये अकाबिरीन और उलमा हैं, जो मुख्तलिफ मिल्ली तंजीमें हैं,
मैं कहता हूँ कि मैं मिल्ली और कौमी तंजीमों ने इसको सौदा कर लिया, मतलब एक सेंटेंस में।
बिल्कुल, तो उन्होंने सही, तो जब उन्होंने कहा कि कोर्ट का जो भी फैसला आएगा हम मानेंगे, तो मुमकिन है कि उनके दिमाग में ये बात रही होगी कि मुल्क का माहौल ख़राब ना हो, अमन और पीस रहे। तो ज्ञानवापी का भी जो मामला है, तो क्यों नहीं हम आके ये बोलते हैं कि चलो ठीक है एक और मस्जिद ले लो। आपके लिए मस्जिद इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है, कहीं और नमाज पढ़ लीजिए।
नहीं देखिए, अल्लाह का मतलब घर जो है वो कभी मतलब ये नहीं हो, मुसलमान के एक मुसलमान के अंदर ये है कि अल्लाह हम जहाँ इबादत करते हैं हमारी इबादत गाह इबादत गाह है। मस्जिद बनने के लिए ये शर्त है कि आप किसी दूसरे की ज़मीन में नहीं बना सकते। अगर वो ज़मीन किसी अपने किसी मुसलमान की भी हो तो मस्जिद बनेगी तो उसका उस ज़मीन की जितनी कीमत होगी वो दी जाएगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो कीमत अदा की है दो यतीम बच्चों के जो ज़मीन ख़रीद के जो है वो मदीने के अंदर जो है वो मस्जिद जब बनवा रहे थे तो अल्लाह के रसूल ने उस बच्चे को कीमत दी है उसकी और उससे इजाज़त लिया है, तब जाके मस्जिद बनी। तो मस्जिद बनने के लिए ये शर्त है कि आप किसी की मतलब इबादत गाह को तो छोड़ दीजिए, किसी की ज़मीन कब्ज़ा करके भी नहीं बना सकते हैं।
हम्म, नहीं नहीं
तो ये जो है आ, आ, ये पॉसिबल नहीं।
सही। यानी एक तो ये है कि ये कब्जा नहीं हुआ है।
तो ये हमारा लिए मुक़द्दस जगह है और ये इम्पोर्टेंट है।
हम्म
हम मतलब हमारे लिए एक मस्जिद एक मकाम रखती है, हमारी इबादत गाह है, तो हम इस पे समझौता नहीं कर सकते हैं।
हम्म हम्म। तो लेकिन आप समझौता नहीं करेंगे, लेकिन हिंदुस्तान के जो सबसे बड़े जर्नलिस्ट हैं सुरेश चौहान के, हिंदुस्तान का जो सबसे बड़ा न्यूज़ चैनल है सुदर्शन न्यूज़ चैनल के वो चीफ एडिटर हैं, उन्होंने अपनी एक स्पीच में रिसेंटली कहा है कि चार लाख ऐसी मंदिरें हैं जिसको तोड़ करके
पागल आदमी है, उसके बाद भी क्या ही सुनेंगे, उस पर क्या ही बोले, नहीं बोल सकते।
हाँ ये
पागल आदमी है, बस इतना समझ लो आप। अब इसमें उस आ, इसमें भी हो सकता है कि वो एफ आई आर करा दे, लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि पागल आदमी है और उस इन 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 लोगों पे डिस्कस करना, हम अपने लोगों पे बात कर सकते हैं, इन पे डिस्कस करना बेवकूफ़ी और लॉस ऑफ टाइम है।
लेकिन वो सही।
मतलब वो हमारा मतलब हमारे डिस्कोर्स का इशू ही नहीं है भाई।
हम्म
हमारा डिस्कोर्स वो नहीं है, हम उस पर क्यों बात करेंगे, हमारा मुद्दा नहीं है वो।
हम्म
मतलब वो कौन है हम तो नहीं जानते,
लेकिन वो तो आपके बारे में हर दिन बात कर रहे हैं और उसका असर हो रहा है इस ग्राउंड पे।
करने दीजिए।
अब जैसे अभी आप हाँ।
नहीं नहीं, हम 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 उस पर बात, हम मैं क्या कह रहा हूँ कि जब हम भी उसी की जैसे हो जाएंगे, हम उस पर बात करेंगे तो फिर हो गया। वही वही समस्या है कि मुसलमान जब सुनने लग गया ना, मतलब कुछ बातें रवीश कुमार अपनी आ, मतलब जब वो आज तक इसमें एन डी टी वी में थे तब, और जब वो अपना अभी यूट्यूब चला रहे तब भी वो कहता था कि टीवी मत देखा कीजिए, मत देखा कीजिए, मत देखा कीजिए, तो क्या लोग देखना बंद कर दिए? तो वो रोज़ कहेगा, ऑब्वियसली रोज़ वो कह रहा है, कर रहा है, लेकिन हम उसको अपने डिस्कोर्स का इशू बना लें तो ये नहीं हो सकता। हमारे लिए वो डिस्कोर्स का इशू नहीं है, हमारे लिए हमारा मसला डिस्कोर्स का इशू है। हम सुहान के चौहान पे जितना बात नहीं करेंगे, हम उतना ज्ञानवापी पे बात करेंगे, बाबरी मस्जिद पे बात करेंगे, हम जो है वो सुनहरी मस्जिद पे बात करेंगे। हम क्यों उस पर अपना टाइम ख़राब करें भाई? वो एक इंसान है, अभी चार दिन है, हमसे उम्र में बड़ा है, हम उससे ज़्यादा दुनिया देखेंगे, वो तो अभी कुछ दिन के बाद जो है वो चल बसेगा। तो मतलब अल्लाह ना करे, अल्लाह ताला उम्र जो है हम हमको लब, लेकिन लेकिन ये है कि क्या नाम है, हम हम हाँ हिदायत भी दे, हो सकता है अल्लाह उसको हिदायत दे दे, तो हम उस पर अपना टाइम नहीं ख़राब करना चाहते हैं।
दर हाँ। अल्लाह हिदायत भी दे उसको। हाँ, हम्म। अगर आपको ऐसा मौका मिला तो उसको आप दीन की दावत देंगे, इस्लाम की दावत?
ऑब्वियसली हम एक बार ज़रूर बोलेंगे कि हम हम सब मतलब बोलने की कोशिश करेंगे क्या आप, हाँ वो ऑलरेडी कुछ लोगों ने किया, फ़ोटो Videos हमने देखा है, शायद कहीं दिखा है मुझे, कुछ लोगों ने शायद कुरान देते हुए हमारे पास था, तो आ, हमारे ही साथियों ने दिया है वो उस वक्त उतना ज़्यादा।
आप कुरान गिफ्ट करेंगे कि पढ़िए? अच्छा। हाँ, हम्म, अच्छा। अच्छा, आपको ऐसा लगता है क्या कि ये जो लोग आज बहुत ज़्यादा हेट फैलाते हैं मुसलमानों के खिलाफ, जहर उगलते हैं, पता नहीं ऐसे लोग इसको विक्टिम ब्लेमिंग कह दें, लेकिन क्या आपको लगता है कि डायलॉग्स ना होने की वजह से दूरियां ज़्यादा बढ़ी हैं?
असल में डायलॉग असल में क्या है कि मतलब मिसअंडरस्टैंडिंग जो है ना वो है।
हम्म
और उसके बाद क्या है कि जब इन्होंने एक अपना रूट जब चेंज किया ना, ये मेन स्ट्रीम मीडिया, तो मेन स्ट्रीम मीडिया को क्रिटिसाइज़ करने के लिए मतलब लोग तो बहुत हैं जो चाय के खानों में और दूसरी जगहों पे क्रिटिसाइज़ करेंगे कि ये गलत कर रहा है, ये कर रहा, वो कर रहा।
हम्म।
लेकिन आ, उनके न्यूज़ चैनल में जो लोग जाते हैं मुस्लिम स्कॉलर्स बन के, वो उनको जो है उनके सामने वो उस तरह से बात नहीं रख पाते हैं, या फिर वो उनको रखने भी नहीं दिया जाता है।
हम्म।
अगर वो कुछ लोग नॉलेजेबल भी होते हैं, हमारे एक टीचर हैं जुनैद हारिस, जो जामिया में हम लोग को पढ़ाते थे, मैंने कई बार उनको देखा कि वो टीवी डिबेट में जाते हैं, मतलब वो शुरुआती दिनों में जब मैं जामिया में आया था, लेकिन उनको जो है वो बोलने नहीं देते हैं, दो मिनट चार मतलब दो मिनट चार मिनट हो गया।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस तरह की चीज़ें अगर कुछ लोग चले भी जाते हैं ढंग के तो उनको बोलने नहीं दिया जाता।
हम्म।
और जो लोग जाते हैं उसमें से ज़्यादातर लोग ऐसे हैं जो पाँच हज़ार रुपये लेके जाते हैं, जो उनके ही एजेंडे पे जो है जो वो चाहते हैं वही वो बोलते हैं और फिर बाद में उसको जो है वो पूरे दिन प्ले करते हैं। तो ये ये सब चीज़ें चली हैं, इसकी वजह से हालात जो है वो और ज़्यादा संगीन हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आई थिंक थप्पड़ वप्पड़ भी जो है उस तरह की चीज़ें होती है डिबेट में। मेरे पास आ, मतलब अभी जब जेल से आने के बाद भी और सी एन आर सी के समय भी कई बार रहा कि आप डिबेट में आके बैठो, डिबेट में आके बैठो, और बहुत सारे न्यूज़ चैनल से यहीं नोएडा में आते हैं, गाड़ी भेज रहा हूँ आप आ जाओ, ठीक है। मतलब भाई आप हमको माफ़ करो, हम जो है आपके एजेंडे में नहीं खेलेंगे। जैसे शर्जील इमाम कहता था ना कि जिसको भी हमारे प्रोटेस्ट में आना है वो हमारी शर्तों पे आएगा, ठीक है, तो हम जाएंगे तो तुम हमारी शर्तों पे वन टू वन सवाल जवाब करो तो जवाब करेंगे।
सही। सही। तो इसका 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 मतलब यह है कि आपको कोई अवार्ड, कोई नवरत्न और ये नोबेल कोई नहीं चाहिए आपको।
ना ना, बिल्कुल भी नहीं।
हाँ।
सुकून से का, थोड़ा पैसा कमाना है, ज़िंदगी जीना है, अपने घर को खुश रखना है, लोगों के लिए आवाज़ उठाना है, बोलना है, हक जैसे हक बात बोलनी है और हक के लिए लड़ना है, और अभी तो फ़िलहाल अपने लिए लड़ना है, क्योंकि हर महीने जो है वो कोर्ट के चक्कर लगते हैं।
हम्म। सही। कोर्ट का चक्कर लग रहा है। हाँ, ये बहुत एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है, मैं पूछना भूल गया था कि इस तरह के जो एक्यूज़ हैं उनका बेल हो जाना ही सिर्फ नहीं है, बल्कि उसके बाद भी एक बहुत बड़ी लड़ाई है कि उसको हर महीने या हर हफ्ते बाज़ दफ़ा उसको आ कर के बताना है कि मैं यही हूँ। ऐसा सिचुएशन होता है कि वो कोई जॉब नहीं कर सकता है, कोई काम नहीं कर सकता है, वो कहीं जा नहीं सकता है। ये किस तरह का स्ट्रगल है?
और मतलब ये देखिए जेल से तो थोड़ा ठीक है, लेकिन पूरा ठीक नहीं है।
अच्छा।
यकीनन मतलब कोर्ट का चक्कर लगाना,
यानी एक तरह से ये है कि वो कहीं ना कहीं एक आदमी अपाहिज बन गया।
आ, कहीं जा नहीं सकते हैं, अगर कहीं जा रहे हैं तो उसके लिए भी जो है आपको ज़हन में ये बात रखनी पड़ेगी कि जो है वापस आना है, कोर्ट की डेट है, नौकरी आपको कहीं कॉर्पोरेट में आप जॉब नहीं कर सकते हैं, गवर्नमेंट आपको वैसे जॉब नहीं देगी, ठीक है, तो आपके पास ऑप्शंस जो हैं वो बंद हो जाते हैं। तो लेकिन जो है आ, लड़ना पड़ता है, लोग साथ खड़े होते हैं, भाई, बाप, माँ, दोस्त, अहबाब, तमाम लोग।
हम्म। अखी इसमें एक बात बताइए कि टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं बहुत दर्द के साथ ये आपसे पूछना चाहता हूँ कि क्या ऐसा नहीं हो सकता है जैसे सब लोग अपनी ज़िंदगी जीते हैं, क्या ऐसा नहीं हो सकता है कि मुसलमानों को भी ऐसे ही जीने दिया जाए? ये क्यों ऐसा मसला है कि मतलब ऐसे लाखों की तादाद में मुस्लिम लड़के अरेस्ट होते हैं और उनके पीछे पूरी एक सफरिंग, मतलब उनकी पूरी फैमिली सफ़र कर रही है, रिश्तेदार उनसे जो है किनारा कर लेते हैं और एक नेक्स्ट लेवल की परेशानी उनके साथ शुरू हो जाती है। तो ये पूरा ये जो ये जो पूरा सिस्टमिक ऑपरेशन है उनके ऊपर, ये क्यों है? क्या उनको सुकून से नहीं रह सकते हैं? उनको रख, छोड़ा नहीं जा सकता है?
नहीं नहीं बिल्कुल देखिए ये मतलब बेहद तकलीफ़ देह है। मैं तो आ, मेरे घर ख़ानदान में मैं पहली बार इस तरह के जो है वो थाना और पुलिस का चक्कर लगा और हम जो है इस तरह से परेशान हुए, तो उसका एहसास यकीनन जो पहले से मतलब मैं तो बहुत कम समय रहा, जो नौ नौ साल, दस दस साल, पंद्रह पंद्रह साल तक जेलों में रहते हैं, उनकी पूरी फैमिली सर्वाइव करती है। फिर वो जब जेल से निकल के आते हैं तो उनके पास करने के लिए कुछ नहीं होता है। फिर जब जेल से निकल के आते हैं तो उनकी बहुत थोड़ी ज़िंदगी होती है। अगर जिनकी मतलब मैं तो ऐसे ऐसे केसेस देखा हूँ कि जिन्होंने अपने बच्चे को गोद में खिलाते थे, वो बच्चे जो है वो शादीशुदा हो गए हैं, उनके भी बच्चे हो गए हैं और वो उनके जो है पेरेंट्स जेल में पड़े हुए हैं और तब वो निकल के आ रहे हैं, तो उनकी पूरी पूरी ज़िंदगी जो है वो बर्बाद हो जाती है। लेकिन अब आ, उसमें अब वही है कि आप हमारा constitution, हमारा जुडिशरी पूरा सिस्टम पे सवाल है।
हम्म।
और ये सवाल मतलब मतलब अब देखिए इसमें भी हमको फिर सवाल करेंगे हम कौमी और मिल्ली तंजीमों से, इसमें भी जो है
विज़न, फिक्र।
आ, जो है वो खुशी का इजहार करते हैं, हम कोर्ट के फैसले का इस्तकबाल करते हैं, न्यूज़पेपर में आएगा एकदम छप के, एक नौ साल के बाद हुए बरी, हजरत की फ़ोटो जो निकल के आया है उसकी फ़ोटो नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सोचिए, जो नौ साल, दस साल, बारह साल जेल में निकल के आया उनकी फ़ोटो नहीं है, बड़ी सी उर्दू के पेपर में छपेगा और उसका एक कट जो है वो सोशल मीडिया पर शेयर होगा, ठीक है, और उसमें जो है खुशी का इजहार किया जाएगा और कोर्ट का शुक्रिया अदा किया जाएगा और जो है फिर वो उसकी आगे की ज़िंदगी वो कैसे जी रहा है उस पर कोई सवाल नहीं होगा, उस पर कोई बात नहीं होगा। फिर वो ना देखने भी नहीं जाएंगे, सुनने भी नहीं जाएंगे कि वो कैसे जी रहा है, क्या, क्या खा रहा है, कहाँ नौकरी कर रहा है, कितना कमा रहा है, कुछ नहीं।
सही।
खुशी का इजहार कर लेते हैं, सवाल नहीं करते हैं। आखिर नौ साल क्यों लगा बरी होने में, नौ साल क्यों लगा?
सही।
ये सवाल कौन करेगा जुडिशरी से?
हम्म।
ये सवाल कौन करेगा सरकार से? सरकार के पास आप जाकर बैठते हैं, आप रहनुमा बनते हैं, कौन करेगा?
और ये बहुत समझने वाली बात है कि जब इंटेलिजेंस सरकार की है, सारी एजेंसीज सरकार की है और आज के टाइम पे इतना हाईटेक और इतनी ज़बरदस्त टेक्नोलॉजीज़ हैं कि इंसान के करवट बदलने तक को भी ट्रैक किया जा सकता है। ऐसे वक्त में अगर कोई पाँच महीना से ज़्यादा से जेल में है और उस पर कुछ साबित नहीं हुआ है, इसका मतलब है कि वो उसका कोई कसूर नहीं है और वो जो है बिल्कुल इनोसेंट है और मासूम है। लेकिन फिर भी पाँच साल सात साल जो C N R C protest के जो प्रिजनर्स हैं, चार चार साल सबको हो गया है।
कोर्ट मतलब चार साल तो हो गए, मैं आपकी बात यहाँ से मतलब कंटिन्यू करता हूँ, चार साल तो हो गए, लेकिन कोर्ट जो है वो सुनने के लिए तैयार नहीं है।
हम्म।
तेरह बार उमर खालिद का बेल जो है वो सुप्रीम कोर्ट से अर्जेंट हो चुका है। मतलब तेरह बार आप सोच सकते हैं, मई 2023 में बेल लगी थी सुप्रीम कोर्ट में
इसका इस हम्म।
और फरवरी आ चुके हैं। तो आप इसको सोचिए, उसको देखिए अगर एक बार कि तेरह बार एक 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 बेल की एप्लीकेशन की सुनवाई नहीं हो पा रही है, तो हमारा जुडिशरी सिस्टम कहाँ है? क्या हम अपनी जुडिशरी से सवाल भी नहीं कर सकते हैं?
बहुत मुश्किल हालात हैं और ज़रूरत इस बात की है कि आप जैसे एक्टिविस्ट और जर्नलिस्ट जो हैं वो इसके ऊपर डिस्कशन करें ताकि लोग जो है चीज़ों को समझ सकें। एक चीज़ मैं इस सारी चीज़ से हट करके आपसे पूछना चाहूँगा कि एक सोई हुई कौम 2020 में सी एन आर सी के नाम पे एकदम से उठ खड़ी होती है और जिनको कभी कीड़ा और दीमक और जो घुसपैठी कहा जा रहा था उनके लिए भाई का लफ्ज़ इस्तेमाल होने लगता है। तो ठीक है, कुछ हासिल नहीं हुआ, लेकिन आपको क्या लगता है कि C N R C protest के बाद मुसलमान जो पूरी कम्युनिटी है उनके अंदर एक एक्टिविज्म का, अपने लिए बोलने का एक जज्बा पैदा हुआ हो?
देखिए, ये कौम बिल्कुल जो है, मैं एकदम साफ दिल से बोलता हूँ कि रहनुमाओं की जो है वो मिसलीडिंग है।
हम्म।
अगर रहनुमा चाह ले तो इस कौम के लोगों को अगर अच्छी रहनुमाई मिल जाए तो यकीनन जो है ये कौम बहुत जो है वो अपनी लड़ाई खुद लड़ सकती है।
सही।
मतलब आप आप जैसे अभी आप बोल रहे थे कि आ, जो है वो जब जब तक उसमें हिंदू स्टूडेंट शामिल नहीं होंगे, सीए के प्रोटेस्ट में हम शामिल नहीं होंगे, भाई क्यों? आप अपनी लड़ाई क्यों खुद नहीं लड़ सकते हैं?
सही।
आप, आप आपकी मतलब आपको अपने लड़ाई के लिए जो है किसी और को सपोर्ट क्यों चाहिए?
सही।
हम तो अपनी लड़ाई खुद लड़ रहे थे, आगे भी लड़ेंगे। तो मेरा यही कहना है कि अगर आ, जो है ये कौम जो है अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो पढ़ी लिखी समझी सुलझी कौम है, चीज़ों को समझती है, समझ रही है, इस दौर को समझ रही है, इस हालात को भी समझ रही है, बस इसमें सही रहनुमाई की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
अगर सही रहनुमाई मिलेगी तो कौम जो है अपनी लड़ाई खुद लड़ेगी, लेकिन रहनुमाई सही नहीं मिल पा रही है, जिसकी वजह से जो है आ, कुछ लोग कुछ लोग जो है वो कहते हैं कि बुज़दिल कौम है, कुछ कुछ लोग कहते हैं कि ये कौम जो है अब इसका कोई जो है वो रास्ता नहीं दिखाई दे रहा है आगे, ये जो है वो मारे जाएंगे, काटे जाएंगे, इनकी इबादत गाहों को छीन ली जाएगी, तो ये भी जो है वो कहा जा रहा है। लेकिन आ, मुझे ऐसा लगता है कि मायूसी जो है वो कुफ्र है और जो है आ, हमें मायूस नहीं होना चाहिए। अप, मतलब अपने आप को अल्हम्दुलिल्लाह जो है ठीक है हालात है, हम हिकमत भी अपनाएंगे, कहीं जहाँ ज़रूरत पड़ेगी वहाँ हिकमत से काम लेंगे। और जो है वो आ, हालात है जैसे अभी उन्होंने, मैं तो वो वो वर्ड नहीं यूज़ करूँगा, एक सलमान अजहरी साहब की अभी अरेस्टिंग हुई है मौलाना, तो उन्होंने कहा था कि उनका ज़माना है, हमारा दौर आएगा, तो हम हालात बदलने का इंतज़ार हम लोग भी कर रहे हैं, हालात बदलेगा, अगर ये ऑफेंस है तो है, कोई मसला नहीं है।
अच्छा, इसमें एक ज़बरदस्त बात है कि जब मुफ्ती सलमान अजहरी साहब, अल्लाह उनकी उम्र दराज करे, उनको अपनी हिफाजत अपनी अमान में रखे, वो हमारे सर के ताज हैं, तो उनके उनको जब डिटेन किया गया, बाद में अरेस्टिंग हो गई, लेकिन जब डिटेन किया गया तो एक भीड़ लग गई, बिल्कुल लोग नारा लगा रहे हैं, नारा तकबीर पढ़ रहे हैं, लब्बैक या रसूल अल्लाह पढ़ रहे हैं। तो क्या आपको नहीं लगता जो आप कह रहे थे कि कौम बिल्कुल बस तैयार खड़ी है, कोई ऐसा रहनुमा, कोई ऐसा लीडर मिले?
देखिए असल में क्या है कि आपके आवाज़ में आपके इतना दम होना चाहिए, इतनी ताकत होनी चाहिए, आपके उनके इमोशंस पता होना चाहिए। वो तो भरे मतलब आप अगर आगे आएंगे मतलब आप डर रहे हो जेल जाने से, आप आप जो है वो डर रहे हो कि आपकी कुर्सी चली जाएगी, आपकी सदारत छीन ली जाएगी, हाँ आपकी सदारत चली जाएगी जो है, इस बात से अगर आप डर रहे हो तो इसमें तौकीर रज़ा साहब एक आलिम दीन है, देखो बोलते हैं तो ऐसा लगता है कि बस अब मुसलमान कौम जो है <laughs> मुसलमान कौम बस चलो, तो मतलब मसला है।
सेलिब्रिटी उलमा, हम्म। कलेजा कलेजा निकाल के दे दें हैं? हाँ।
लेकिन मैं ये नहीं कहता हूँ, देखिए हर चीज़ का जो है वो प्रोटेस्ट करना, सड़क पे निकल आना ही हल नहीं है।
हम्म।
हम कहते हैं डायलॉग बहुत ज़रूरी है। आप बैठ रहे हो ना, मतलब आप अमन के समझौते के लिए जो है आप चले जाते हो, जब बाबरी मस्जिद का फैसला आने के बाद आने के बाद जो है अमन के समझौते के लिए आप चले जाते हो, आप अपनी बात रखने के लिए नहीं जा रहे हो, अब उसमें भी डील करके आ जाते हैं।
हम्म। हम्म। सही। नहीं तो उसमें उसमें तो इस तरह की भी रिपोर्ट्स है ना कि जब बाबरी मस्जिद का फैसला हुआ तो उसके बाद कई बड़े बड़ी जो मसाजिद हैं उनके अइम्मा हजरात की सैलरी बढ़ा दी गई थी कांग्रेस गवर्नमेंट की तरफ से।
समझ आ, हाँ मतलब अब देखिए वो तो एक पुरानी बात रही।
इसको इसको क्या समझा जाएगा, कौम और अल्लाह के घर का सौदा,
हम देखिए हर दौर में जो है वो लुकमा डाले जाते हैं और कुछ लोग वो लुकमा लेके जो है वो हाँ टुकड़ा तो डाले जाते हैं और वो कुछ लोग उस टुकड़े को लेके जो है वो खुश हो जाते हैं और अपनी हाँ वो अपनी ज़मीर अपना ईमान जो है वो आ, नहीं ज़िंदा रख पाते हैं, क्योंकि असल जगह असल में मुसलमानों के लिए सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म जो है वो मस्जिद है और मस्जिद में जितने मुसलमान जुमा की नमाज़ पढ़ने आते हैं उसको सही रहनुमाई मिल जाए तो यकीनन जो है वो
लुकमा टुकड़ा, हम्म। हड्डी, हम्म। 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 अच्छा, इन सारी चीज़ों में एक और बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है, वो ये है कि जैसे कि आप आप कह भी रहे थे कि आप जो है आप आपके जो लॉयर्स हैं उनका आप जो है शुक्रिया अदा करते हैं। तो एक तरफ मैं ये देखता हूँ कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से और दूसरी जगह से लगातार लॉयर्स पास होकर के आते हैं और प्रैक्टिस करते हैं। दूसरी तरफ हमें ये देखने को मिलता है कि एक बड़ी तादाद मुसलमान लड़कों की है जो जेल में बंद है। तो इन सारी चीज़ों में मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस की और मुस्लिम लॉयर्स की क्या आ, उनका रोल क्या होना चाहिए?
देखिए ना लॉयर्स का रोल तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो बहुत अच्छा है। लॉयर का जो रिप्रेजेंटेशन कोर्ट में हो रहा है, कोर्ट ही बाइस्ड है तो क्या कर सकते हैं।
हम्म,
मतलब लॉयर का रिप्रेजेंटेशन बहुत अच्छा है लेकिन कोर्ट बाइस्ड है। तो अब हम जुडिशरी पे भरोसा लगाए बैठते हैं, हमें हर बार जो है धोखा मिल जाता है, चाहे वो हिजाब का मसला हो, चाहे वो जो है वो देहरादून में बुलडोज़र्स के जितने मसले हों, कई सारे मसले मतलब बहुत कम में जो है हमने स्टे ऑर्डर ला ला पाते हैं। या अगर किसी का बेल मतलब किसी की अरेस्टिंग हो जाती है तो पहले क्या था कि बेल जो है वो अरेस्टिंग के वक्त ही जो है वो बेल हो जाती थी, या हाई लोअर लोअर कोर्ट में तो हाई कोर्ट से बेल हो गई, हाई कोर्ट से नहीं सुप्रीम कोर्ट से बेल हो जाती थी। तो आ, लेकिन अब वो नहीं है क्योंकि अब जुडिशरी पूरी बाइस्ड है। जुडिशरी तो आपको इंटरटेन ही नहीं कर रही आपके एप्लीकेशंस को, आपको इससे अगर वो कोर्ट मतलब उसने ले भी लिया तो वो फिर आपको जो है वो उमर खालिद के तेरह अर्जेंट हुए हैं तो उसमें तो लॉयर तो अवेलेबल थे, मौजूद थे, रिप्रेजेंटेशन तो हो रहा था।
हम्म, सही।
तो लॉयर्स का बहुत अहम भूमिका रहा है हर चीज़ में, लेकिन आ, मैं तो ये मानता हूँ कि कोर्ट का बाइस्ड होना हमारा
अच्छा, इसमें हाँ, इसमें एक चीज़ मैं थोड़ा सा इसको और क्लियर करने के लिए कि एक तरफ मुस्लिम लड़कों के केस की सुनवाई के लिए कोर्ट उसको इंटरटेन ही नहीं करता है, दूसरी तरफ अर्नब गोस्वामी के लिए रात में सुप्रीम कोर्ट खुल जाता है।
नहीं, अभी अभी के सिनेरियो में तो पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो अपोजिशंस हैं ना, आ, उनके लीडर्स के साथ भी यही हो रहा है। संजय सिंह आ, और मनीष सिसोदिया, मुझे एक वाक़या याद आता है आ, क्योंकि पूरा इंटरव्यू के दौरान जो है वो वाक़या जो है मुझे याद आता है कि दिल्ली राइट्स शुरू हुआ था और मुझे जो है वो ट्वेंटी फोर के नाइट में निकलना था केरल के लिए, मतलब अर्ली मॉर्निंग की हमारी ट्वेंटी फाइव के अर्ली मॉर्निंग की हमारी फ़्लाइट थी और ट्वेंटी फोर के रात शाम में सात साढ़े सात आठ बजे हम लोग मनीष सिसोदिया के घर गए कि दिल्ली में जो है वो मतलब राइट्स के खबरें बहुत ज़्यादा, केसेस बढ़ रहे हैं, कैजुअल्टी बहुत ज़्यादा कैजुअल्टी बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो क्या किया जाए इस पर।
हम्म, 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 हाँ, सही सही।
तो मनीष क्योंकि गवर्नमेंट में थे मनीष सिसोदिया साहब, तो मनीष सिसोदिया साहब तो पहले गए तो उनके घर पे, तो वो निकल के आए मतलब बड़े नेता की तरह आधे घंटे बाद कि मतलब बहुत बड़े नेता हैं, डिप्टी सीएम थे, तो ऑब्वियसली जो है वो थोड़ा एटीट्यूड तो रहता है।
हम्म, हम्म, हाँ हाँ।
आधे घंटे बाद वो निकल के आए और उसके बाद जो है कुर्सी लगाए बैठे, बोले आप लोगों ने चाय पी ली है?
हम्म,
तो बोले नहीं नहीं चाय नहीं है। हाँ हम लोगों ने मना कर दिया, बोले चाय नहीं पियेंगे। तो बोले नहीं नहीं, अब, अब अपने स्टाफ को ऑर्डर दिया कि चाय लेके आइए, चाय नहीं कॉफ़ी लेके आइए, ठीक है, इस तरह से कॉफ़ी पिलाइए, ठंड का मौसम है।
हम्म। ओके। हम्म। हम्म।
तो उन्होंने जो है ये कहे और उसके बाद जो है बोले जी बताइए तो आप लोग का कैसा आना हुआ।
हम्म।
तो हमारे लोगों के साथ नदीम भाई थे, तो नदीम भाई ने कहा कि राइट्स के कैसे मतलब वहाँ पे जो है कैजुअलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, पुलिस जाने नहीं दे रही है, एंबुलेंस को भी एंट्री नहीं दे रही है, खाना नहीं जो, जो है पहुँचाया जा सकता है, तो इसकी कोई शक्ल जो है वो दिल्ली गवर्नमेंट कैसे निकालती है, आप गवर्नमेंट में हैं और वो सब आप मतलब आपकी कॉन्स्टिट्यूंसीज़ में आते हैं, वहाँ पे आपके एमएलए हैं, तो उसमें क्या रास्ता निकाला गया था, हम बेसलेस जस्ट लाइक यू.
अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा।
तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, हमारे अंडर में पुलिस नहीं है, हमारे अंडर में जो है हम कुछ नहीं कर सकते हैं। जबकि हम लोगों ने आ, एक एग्जांपल भी दिया था कि जब बिहार में आ, भागलपुर का दंगा हुआ था, जब भागलपुर में या बिहार में जो है,
सीतामढ़ी में दंगा हुआ था 1992 में, तो लालू यादव खुद आ गए थे।
हाँ, तो उस वक्त उस वक्त जो है लालू यादव ने जो है, हाँ, तो दंगा, तो हम लोग यही कहे थे कि जब बिहार में जो दंगा हुआ था उस वक्त लालू यादव जो है वो दौरा किया था, उससे दंगा ठहर गया था, एडमिनिस्ट्रेशन एकदम एक्टिव हो गया था कि मतलब स्टेट का मुख्यमंत्री, तो कुछ इस तरह का अगर चीज़ें निकल जाए या उसको रिपीट कर लिया जाए जस्ट लाइक, तो
एग्जैक्टली। नहीं, ये बिल्कुल सही बात है। अगर हाँ।
तो लेकिन उसने जो है मना कर दिया, बोला हमारे हाथ में कुछ नहीं है। तो आज जो है उन, आज जो है इस जुडिशरी बोल रही है कि उस वक्त तो आप हेल्प करने के लिए मना कर दिया, आज जुडिशरी बोल रही है कि हमारे हाथ में नहीं है, हाई कोर्ट बोलता हमारे हाथ में नहीं है, सुप्रीम कोर्ट बोलता हमारे हाथ में नहीं है, ठीक है।
हम्म।
और वो उनको भी मतलब ऑपोजिशन के साथ सेम कंडीशन है। तो वो मतलब देखिए कि क्या हाल है, आप एक वक्त में हमारे साथ जो लोग जिस वक्त आपको खड़े होना चाहिए था आप नहीं खड़े हुए, आज आपके साथ जो है आपके उससे बुरा सुलूक हो रहा है।
हम्म। सही। उससे बुरा जुल्म हो रहा है। हम्म।
और क्या है कि पूरी जो है मुस्लिम कम्युनिटी और पूरा जो है जो एक्टिविज़्म और सिविल सोसाइटी है वो तो आपके नाम पे एक ट्वीट तो कर देती है सडनली, लेकिन वो आपके साथ दिल से नहीं खड़ी है।
हम्म। सही।
मैं आपके साथ दिल से नहीं खड़ा हूँ क्योंकि मैं आपके आपसे जाके लोगों के लिए रिक्वेस्ट कर रहा था कि वो वहाँ पे जो है वो कैजुअलिटी हो रही है तो आप उसको रोकिए प्लीज़।
एक आखिरी सवाल आपसे जानना चाहूँगा कि आप एक्टिविस्ट हैं, बहुत सारे और भी एक्टिविस्ट काम कर रहे हैं, बहुत सारे जर्नलिस्ट काम कर रहे हैं। एक तरफ बहुत ज़्यादा गिरफ्तारियाँ हो रही हैं बेवजह, बस गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ अगर आप लिख रहे हैं, जो बुरी पॉलिसीज़ हैं, मुसलमानों पे जो एट्रोसिटीज़ हैं उसके ऊपर अगर आप लिखते हैं तो अनकंडीशनल आपकी जो है अरेस्टिंग्स हो रही हैं। तो ऐसे में मुस्लिम जर्नलिस्ट और एक्टिविस्ट का रोल क्या है और क्या इन गिरफ्तारियों की वजह से मुसलमान पीछे हट जाएंगे?
नहीं नहीं देखिए रोल तो उनका ये होना चाहिए कि आप जब बोल रहे हैं तो आपका एटलीस्ट बोलने में उसका ख्याल रखना चाहिए कि आप क्या बोल रहे हैं। अगर आप लिख रहे हैं तो बहुत सारे मतलब मैसेजेस जो हैं और लफ्ज़ जो है वो आ, ऐसा चुने कि जिससे जो है आप अपने आप को भी सेफ रख सके और आपकी बात भी जो है वहाँ तक पहुँच जाए।
हम्म,
अब जैसे मैं मैं इस बात को मानता हूँ कि देखेंगे कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब का जो करंट इशू है आ, उन्होंने फ़िलिस्तीन पे पूरी स्पीच दी और उन्होंने जो जो लास्ट में जो उन्हें जहाँ से उन्होंने बात को अपनी ख़त्म की उन्होंने कहा कि कुत्तों का ज़माना है हमारा दौर आएगा।
हम्म, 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 सही। हम्म, सही। सही।
लेकिन जिनके बारे में वो इसराइलियों के बारे में वो कह रहे थे वो इसराइली बेसिकली कुत्ते भी नहीं है क्योंकि उनको तो वहाँ पे जगह दिया गया वो वफ, कुत्ता तो कम से कम एटलीस्ट वफादार होता है। तो फ़िलिस्तीनियों ने तो इसराइल को वहाँ पे अपने यहाँ पनाह दिया तो वो वफादार भी नहीं है वो कुत्ते भी नहीं है। तो उनको कुछ और शब्द बोला जा सकता था जिससे यहाँ की गवर्नमेंट यहाँ की पुलिस जो है वो ऑफेंड नहीं होती। तो मतलब लेकिन उनकी बात और उनकी मैं उससे एग्री नहीं हूँ उन्होंने बिल्कुल सही है लेकिन यह है कि ऑफेंड तो हमें हमेशा बोलने में तौलना चाहिए रखना चाहिए लिखने में भी जो है ऐसे वर्ड का जो है वो ध्यान रखना चाहिए कि जो है आ, वो आ, अगर आप आपके अपनी बोलने की वजह से जो है अगर थोड़ा सा मुसीबत उठाना पड़ रहा है तो वो बहुत बड़ी बात है।
सही। ख्याल रखना। हम्म, हम्म,
मैं इसमें एक चीज़ और ऐड करना चाहता हूँ शायद मेरी इस बात से बहुत सारे लोग एग्री नहीं करते हैं मैं हमारे क्लोज फ्रेंड एग्री नहीं करेंगे हमारे अहबाब जैसे शर्जील भाई की जो अलीगढ़ की स्पीच है चिकन नेक अलीगढ़ की स्टूडेंट को आप ये नहीं बता सकते कि चिकन नेक क्या है उसको बंद कर देने से वो कट जाएगा ये हो जाएगा ये हो जाएगा।
चिकन नेक।
अलीगढ़ और जामिया में जाके अगर आप ये बात कह रहे हैं तो आ, मतलब ये है और वो पब्लिक में उसका जो है वो टोन सही नहीं जा रहा है।
सही।
मतलब और उस पर जो है वो मतलब ये है लेकिन मैं ये कहता हूँ कि पब्लिक तो एक उसको समझेगी नहीं चिकन नेक की बात और अलीगढ़ की यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट उसको समझ रहे हैं तो उसको बोलने की ज़रूरत वहाँ पे नहीं है।
बिल्कुल। मैंने मैं सही मैं मैंने बिल्कुल।
तो वो हिकमत भी जैसे मैंने बार बार कहा कि हिकमत का जो पहलू है उसको अपनाना चाहिए।
हम्म। मैंने जब बनाई थी वीडियो शर्जील भाई के ऊपर तो मैंने इस बात को डिस्कस किया था कि एक बिहार का और काको का एक आदमी है, उसको क्या पड़ी है कि वो असम को हिंदुस्तान से अलग कर दे।
हम्म।
कोई वो असम का है भी नहीं कि वो हिंदुस्तान से अलग कर देगा तो शायद उसको असम का फ़ायदा हो जाना है। मतलब जाहिर सी बात है वो कुछ और कहना चाह रहा है, लेकिन यही है कि बिल्कुल आप यानी आपकी बात से
मैं वो कह रहा हूँ वही अब जैसे मान के चलिए ना अलीगढ़ के अलीगढ़ का स्टूडेंट को ये नहीं पता होगा कि चिकन नेक क्या है और उसके उसके उसमें उस सरकमटांसेस उसके क्या हैं वो कैसे कनेक्ट होता है नहीं होता पता होगा कि नहीं होगा जामिया के बच्चों को पता होगा कि नहीं होगा।
सही।
कॉमन आदमी को आप माइक पे खड़े होकर चिकन नेक समझाने की कोशिश करोगे नहीं समझ पाएगा।
हम्म, सही बात है, बिल्कुल। उसके लिए फिर आपको आधा घंटा का पूरा टॉक देना पड़ेगा, उसका पूरा ज्योग्राफी बतानी होगी।
आप अपनी आधे घंटे की 45 मिनट की स्पीच में आप उसको चिकन नेक नहीं समझा सकते, उसके कनेक्टिविटी को नहीं सम, समझा सकते, और अलीगढ़ में समझाने की ज़रूरत नहीं थी और जामिया में समझाने की ज़रूरत नहीं थी।
हम्म
तो ये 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 है कि आपको थोड़ा सा इसमें जो है मतलब शर्जील भाई बहुत इंटेलेक्चुअल है, बहुत टैलेंटेड है, नो डाउट है, क्रीम है। मैं उनके मतलब मतलब बड़ा भाई की तरह है हमारे। जब भी हमारी कोर्ट में मुलाकात होती है, सलाम दुआ, कुछ सजेशंस मिलते हैं, कुछ किताबों का नाम मुझे सजेस्ट करते हैं कि ये पढ़ लो, ये पढ़ लो, ये पढ़ लो।
हम्म हम्म
लेकिन जो है एक बात थी जो नहीं होनी चाहिए थी वही। अब अल्लाह ताला जो है आ, उनकी नीयत में इस तरह का कुछ नहीं था, मैं इस बात को जानता हूँ।
सही।
और कोर्ट को भी इस बात को समझना चाहिए, जुडिशरी को भी इस बात को समझना चाहिए कि एक आदमी जो है इस नीयत के साथ इस बात को नहीं कह रहा था। अल्फाज चेंज हो सकते हैं, बदल सकते हैं, लेकिन उसके नीयत ये नहीं था, तो इसको समझना चाहिए और इंशाअल्लाह उनके साथ आसानी होगी।
बिल्कुल जिस तरीके से जैसे कि बताया आपने कि एक्टिविस्ट और जो जर्नलिस्ट हैं उनको वो क्या लिख रहे हैं इसका हमेशा ख्याल रखें और पब्लिक में वो कहाँ पे किस बात को कैसे प्रेजेंट करेंगे इसका उनको सलीका आना चाहिए। वो शेर है ना कि अंदाज़े बयां गरचे के बहुत शौक़ नहीं, शायद कि उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात। तो इन बातों का हमेशा ख्याल रखना चाहिए। बहुत सारी चीज़ें आपने बहुत कम में बहुत बहुत कम वक्त में डिटेल्स में समझाया। बहुत शुक्रिया आपका आ, हमारे इस आवाज़ पे लब्बैक कहने के लिए और अपना बेशकीमती वक्त देने के लिए, ऑल्दो कि आपकी तबीयत ख़राब है। दुआ करता हूँ कि ये जो केस का मामला आपके साथ चल रहा है उसमें जल्दी आपके लिए आसानी हो जाए और हमारे और वो सारे भाई जो बेगुनाह जेलों में बंद हैं, अल्लाह उनके लिए भी आसानी फरमाए रिहाई के लिए, उनके घर वालों को सब्र दे और हम लोगों को ये इस्तिताअत दे, ये अंडरस्टैंडिंग दे कि हम उनकी मदद कर सकें। बहुत शुक्रिया।